हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग जंतु वर्गीकरण के बारे में पढ़ेंगे। ये टॉपिक है जंतु जंतु वर्गीकरण का, animal kingdom या animal classification. जंतुओं को सबसे पहले दो वर्गों में बांटा गया था, कैरोलस लीनियस ने बांटा था, जंतु और पादप दो वर्गों में बांटा था। उसके बाद हेकेल ने तीन जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन किया। जंतु और पादप पहले से थे, इन्होंने प्रोटिस्टा जोड़ दिया हेकेल ने। चार जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन कोपलैंड ने किया। जंतु पादप प्रोटिस्टा थे, इन्होंने मोनेरा जोड़ दिया। पांच जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन आर एच वाइटकर ने किया था। वाइटकर वाइटकर ने पांच जगत वर्गीकरण का प्रतिपादन किया था। जंतु पादप प्रोटिस्टा मोनेरा थे और इन्होंने लाकर कवक जोड़ दिया। तो इस प्रकार से जंतुओं का पांच संघ बना, पांच संघ में बांटा गया, जंतुओं को पांच जगत में बांटा गया। जंतु पादप प्रोटिस्टा मोनेरा और कवक। याद कर, करने के लिए ये कर सकते हैं, ल है लो, <clears throat> जैसे बोल देंगे ल है ल, वो कहे क्या है, <laughs> जवाब में आएगा क्या है, वो बोलेगा ल है, तो बोले क्या है, तो यानी कि ल है, यानी कि ल से लीनियस है, हैकल क्या है, यानी कोपलैंड और हर्ट से वाइटकर। जीव, जीव को दो वर्गों में विभाजित किया गया है, प्रोकैरियोट्स जीव और यूकैरियोट्स जीव। प्रोकैरियोट्स क्या होता है, जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं से मिलकर बनता है, और यूकैरियोटिक्स कोशिकाओं से जो मिलकर बनता है उसे यूकैरियोट्स जीव कहते हैं। प्रोकैरियोटिक्स और यूकैरियोटिक कोशिका को हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं, सेल चैप्टर में कोशिका चैप्टर में पढ़ चुके हैं। तो जो यू प्रोकैरियोटिक्स, जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उन्हें ही मोनेरा कहा जाता है। हमने अभी देखा कि पांच वर्गों में बांटित किया गया, पांच जगत, यानी कि जंतु, पादप, मोनेरा, कवक और प्रोटिस्टा, ये पांच वर्ग हैं। तो जीव को पहले प्रोकैरियोट्स में, उसके बाद यूकैरियोट्स में। प्रोकैरियोट्स को ही मोनेरा संघ कहा जाता है और यूकैरियोट्स को पुनः दो भागों में बांटा गया है, एक कोशिकीय जीव और बहुकोशिकीय जीव। एक कोशिकीय जिनका शरीर केवल एक ही कोशिका से मिलकर बना है और बहुकोशिकीय जिनका शरीर बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना है। एक कोशिकीय जीवों को प्रोटिस्टा कहा जाता है, प्रोटिस्टा। अभी हमने लोगों ने जंतु, पादप, प्रोटिस्टा, मोनेरा और कवच पांच जगत देखे। तो जीव को दो भागों में बांटा गया, प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स। प्रोकैरियोट्स को मोनेरा कहा गया और यूकैरियोट्स को दो भागों में बांटा गया, एक कोशिकी, बहुकोशिकी। एक कोशिकी को प्रोटिस्टा कहा गया और बहुकोशिकी को पुनः दो भागों में बांटा गया, कोशिका भित्ति रहित और कोशिका भित्ति सहित, यानी कि विदाउट सेल वॉल और विद सेल वॉल। तो कोशिका भित्ति रहित, जिनमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, उन्हें एनिमेलिया कहते हैं, यानी कि जंतु।
जंतु कहते हैं। और जिनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है तो उन्हें दो भागों में बांट सकते हैं, बांटते हैं। एक प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले, एक प्रकाश संश्लेषण करने वाले। तो जो प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले हैं उन्हें बोलते हैं कवक, और जो प्रकाश संश्लेषण करने वाले हैं उन्हें बोलते हैं पादप। इस प्रकार से पांच संघ आपको मिल गए, पांच संघ में विभाजित हो गया। जीव को दो भागों में पहले बांटा गया, प्रोकैरियोट्स, यूकैरियोट्स। प्रोकैरियोट्स को मोनेरा कहा गया, यूकैरियोट्स को दो भागों में बांटा गया, एक कोशिकी बहुकोशिकी। एक कोशिकी को प्रोटिस्टा कहा गया, बहुकोशिकी को दो भागों में बांटा गया, कोशिका भित्ति रहित, कोशिका भित्ति सहित। कोशिका भित्ति रहित वाले को जंतु कहा गया और कोशिका भित्ति सहित वाले को दो भागों में बांटा गया, प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले और प्रकाश संश्लेषण करने वाले। प्रकाश संश्लेषण नहीं करने वाले को कवक कहा गया और प्रकाश संश्लेषण करने वाले को पादप कहा गया। तो ये पांच जगत वर्गीकरण इस प्रकार है, मोनेरा, कवक, प्रोटिस्टा, जंतु, पादप, ये पांच जगत हैं। मोनेरा, अब देखते हैं मोनेरा क्या है। मोनेरा एक कोशिकी प्रोकैरियोट्स जीव है। अभी हम लोगों ने देखा मोनेरा प्रोकैरियोटिक होता है और एक कोशिकीय होता है। एक कोशिकीय होगा तो केंद्रक नहीं होगा, सीधी सी बात है। प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोटिक कोशिका में हम लोग पढ़ चुके हैं, केंद्रक नहीं होता है। इसे you bacteria को वास्तविक जीवाणु कहते हैं। दरअसल अगर इसके अंदर जाएं, मोनेरा के अंदर जाएंगे नहीं, लेकिन अगर मोनेरा के अंदर जाएं तो इन्हें दो भागों में बांटा जाता है, एक प्रोबैक्टीरिया, एक you bacteria. You bacteria ही वास्तविक जीवाणु इसे कहते हैं, you bacteria को वास्तविक जीवाणु बोलते हैं। अधिकांश जीवाणु को मोनेरा जगत में रखा जाता है। जीवाणु जो होते हैं बैक्टीरिया, वही तो मोनेरा जगत के अंतर्गत आते हैं। तो अधिकांश बैक्टीरिया को, अधिकांश जीवाणु को मोनेरा जगत के अंतर्गत रखा जाता है, लेकिन कुछ इसके अपवाद भी हैं, जैसे साइनोबैक्टीरिया, नील हरित शैवाल इसे कहते हैं, अथवा इसी को बोलते हैं साइनोफाइटा। इसी को साइनोफाइटा भी बोलते हैं। फाइटा का अर्थ होता है पादप। जहां भी साइंस में फाइटा देखें तो उसका अर्थ पादप होता है, और जहां भी साइनो अर्थ देखें तो साइनो का अर्थ होता है नीला। यहाँ पर साइनो शब्द लगा है, इसका मतलब ये नीले रंग का होगा, और बैक्टीरिया मतलब जीवाणु बैक्टीरिया। यहाँ लगा है <clears throat> नील हरित शैवाल, नील मतलब नीला, हरी मतलब हरा, यानी कि इसके पास हरा रंग होगा। हरा रंग होगा तो इसका मतलब कि इसके पास क्लोरोफिल होगा। अब जब क्लोरोफिल होगा तो प्रकाश संश्लेषण कर सकता है और अपना भोजन खुद बना सकता है, इसीलिए इसे पादप जगत के अंतर्गत रखा जाता है नील हरित शैवाल को, क्योंकि अपना भोजन खुद बना लेता है, इसीलिए इसे साइनोफाइटा कहते हैं अथवा साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। तो ये एक अपवाद है, जो मोनेरा संघ का एक अपवाद है। इसे मोनेरा संघ में रख सकते हैं और पादप में भी रख सकते हैं। लेकिन एक प्रश्न ये भी है कि अगर पादप में रख सकते हैं तो मोनेरा में क्यों रखें? क्योंकि ये प्रोकैरियोटिक्स प्रोकैरियोट्स कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, यूकैरियोट्स से नहीं बनता है, इसलिए मोनेरा में भी रखा जाता है।
जीवाणु विज्ञान के जनक एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक है। एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक, इन्हें जीवाणु विज्ञान का जनक कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि सोलह सौ छिहत्तर में इन्होंने ही जीवाणु की खोज करी थी। मोनेरा जीव विखंडन, संयुग्मन, रूपांतरण द्वारा जनन करते हैं। इसमें अलैंगिक जनन होता है, लैंगिक जनन नहीं होता है। <clears throat> अलैंगिक जनन किस प्रकार से होता है? विखंडन द्वारा, संयुग्मन द्वारा, रूपांतरण द्वारा। विखंडन यानी कि उनके शरीर से ही कोई छोटा सा पार्ट टूटकर अलग हो गया और वह एक नई कोशिका बन गया, वह नया एक जीव बन गया। संयुग्मन क्या होता है? दो बैक्टीरिया अथवा दो कोशिकाएं एक दूसरे के पास आई और न्यूक्लिक पदार्थ का आदान प्रदान कर ली और एक नया कोशिका बन गई, ये संयुग्मन होता है। और रूपांतरण क्या होता है? बाह्य माध्यम से डीएनए अथवा आनुवंशिक पदार्थ लेकर उसको एक कोशिका में बदल देना। <clears throat> अधिकांश मोनेरा अर्थात जीवाणु परपोषी होते हैं। परपोषी क्यों? क्योंकि अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं। अधिकांश परपोषी होते हैं, लेकिन कुछ स्वपोषी भी होते हैं, जैसे साइनोफाइटा। अभी हम लोगों ने देखा ये साइनोफाइटा अथवा नील हरित शैवाल अथवा साइनोबैक्टीरिया, ये हरे रंग का होता है, इसके पास क्लोरोफिल होता है तो ये अपना भोजन खुद खुद बनाता है। तो ये एक स्वपोषी है, लेकिन अधिकांशतः स्वपोषी नहीं, अधिकांशतः परपोषी होते हैं। जीवाणुओं को सर्वव्यापी कहा जाता है। सर्वव्यापी को कहा जाता है क्योंकि ये उस हर उस जगह पर उपस्थित होते हैं जहां पर कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। जीवाणुओं की कोशिका भित्ति पेप्टो पेप्टाइडोग्लाइकेन से बनी होती है तथा कोशिका झिल्ली प्रोटीन व फास्फोलिपिड से बनी होती है। कोशिका झिल्ली प्रोटीन और फास्फोलिपिड से बनी होती है और कोशिका भित्ति पेप्टो पेप्टाइडोग्लाइकेन से बनी होती है। झिल्ली को याद करेंगे, इंपॉर्टेंट है कि प्रोटीन और फास्फोलिपिड से बनी होती है। कई बार एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ से झ झ है और ये प है और फ है, प के बाद फ आता है, तो झिल्ली प और फ यानी कि प्रोटीन और फास्फोलिपिड से बनी है। जीवाणु सभी प्रकार के होते हैं। सभी प्रकार का मतलब स्वपोषी भी होते हैं, परपोषी भी होते हैं, मृतोपजीवी भी, सहजीवी भी। स्वपोषी, स्वपोषी का मतलब जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। तो अभी हम लोगों ने देखा साइनोफाइटा, इसके इसके पास हरा रंग था साइनोफाइटा के पास, यानी कि ये प्रकाश संश्लेषण कर सकता था। तो नील हरित शैवाल या साइनोबैक्टीरिया या साइनोफाइटा ये स्वपोषी है। परपोषी क्या होता है? अधिकांश जीवाणु परपोषी ही होते हैं। अभी हम लोगों ने देखा, जैसे फॉर एग्जाम्पल के तौर पर देख सकते हैं साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया, ये परपोषी है, इसी की वजह से टाइफाइड होता है। यहाँ शब्द भी है टाइफी। मृतोपजीवी जीवाणु, मृतोपजीवी जो अपना भोजन मृत पदार्थों से ग्रहण करते हैं, मृत जीवों से ग्रहण करते हैं, उन्हें मृतजीवी कहते हैं। एजोटो, एजो यानी कि मृत हो गया है, अब जाओ, अब बोल रहा है कि एजो, अब मृत हो गया है जो, तो एजोटोबैक्टर जो है मृतजीवी जीवाणु है। सहजीवी जीवाणु, सहजीवी, सहजीवी मतलब साथ साथ जीना। सहजीवी को बोलते हैं इंग्लिश में सिम्बायोटिक रिलेशन। सिम्बायोटिक रिलेशन या सहजीवी संबंध वो होता है जो कभी दो जीव, दो जीव एक साथ रहते हों और दोनों एक दूसरे को बेनिफिट पहुंचाते हों, दोनों एक दूसरे के लिए फायदेमंद हो, वहाँ सहजीवी संबंध होता है। तो इस, ये जीवाणु जो है सहजीवी प्रकार के भी होते हैं, जैसे माइक्रोबैक्टीरियम, माइक्रोबैक्टीरियम सहजीवी में आता है। सहजीवी मतलब साथ साथ रहना। और हम और आप साथ साथ क्यों हैं? क्योंकि ये माइक है, माइक लगा है, तो माइक की वजह से हमारी आवाज़ आपके पास पहुंच रही है, तो साथ साथ हैं, तो इससे याद कर सकते हैं माइक्रो, माइक से माइक्रो, माइक्रोबैक्टीरियम सहजीवी है। ये बैक्टीरिया का फिगर है, बैक्टीरिया को देख सकते हैं। दरअसल कुछ नहीं है, वही है जो कोशिका में प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक पढ़े थे, तो प्रोकैरियोटिक जो कोशिका थी वही है। कुछ जीवाणु अमोनिया, मीथेन तथा हाइड्रोजन सल्फाइड गैसों की उपस्थिति में अमीनो अम्ल का निर्माण करते हैं और इस आधार पर जीवाणुओं को तीन भागों में बांटा गया है। एक मीथेनोजेंस जीवाणु, एक थर्मोएसिडोफिल्स जीवाणु और एक हेलोफिल्स जीवाणु। मीथेनोजेंस, मीथेनोजेंस जीवाणु नाम से यह स्पष्ट है कि मीथेन का निर्माण करेगा, ये, ये मीथेन का निर्माण करता है। थर्मोएसिडोफिल्स, थर्म मतलब तापमान, टेम्परेचर, एसिड, एसिड का मतलब है अम्ल। तो थर्मोएसिडोफिल्स जीवाणु क्या होते हैं? जो अत्यधिक उष्ण अर्थात हाई टेम्परेचर के प्रति तथा अम्लीयता के प्रति अनुकूल होते हैं, उन्हें थर्मोएसिडोफिल्स जीवाणु बोलते हैं। हैलो, हैलो का अर्थ होता है सांद्रता। तो हेलोफिल्स जीवाणु कौन से होते हैं? अत्यधिक नमक की सांद्रता वाले जल में वृद्धि करते हैं ये जीवाणु, इन्हें हेलोफिल्स जीवाणु बोलते हैं। आकार एवं नाम के आधार पर भी जीवाणु कई प्रकार के होते हैं। जीवाणु आकार नाम के आधार पर विब्रियो, ये कामा के आकार के होते हैं। जैसे आप हिंदी में लिखेंगे अगर ऐसे विब्री, ब्री लिखेंगे तो ऐसे विब्रियो लिखेंगे, तो ज्यों ही ब्री लिखेंगे तो उसमें ऐसे आप लगाएंगे तो ऐसे क्या होगा, दरअसल नीचे वाला र जब लगाएंगे तो कम्मा के आकार का बन जाएगा। तो इसलिए विब्रियो से याद करेंगे कम्मा का आकार का। जिनके नाम के, जिन बैक्टीरिया के नाम के साथ विब्रियो शब्द लगा हो उनका आकार कम्मा के आकार का होगा। यहाँ देख सकते हैं ए विब्रियो, ये कम्मा के आकार का है। बेसिलस, एक होता है बेसिलस, ये छड़ के आकार का होता है। बेसिल का अर्थ होता है छड़, बेसिल सी आई है, I double L, तो बेसिलस छड़ के आकार, जिनके नाम के, जिन बैक्टीरिया के नाम के साथ बेसिल, बेसिलस लगा हो उनका आकार लंबाकार होता है, छड़ के आकार का। यह है बैसिलस, बैसिलस लस लगा, ल है, लस लंबाकार। कोकस, कोकस, जब आप कोकस बोलेंगे, कोकस, कोकस, तो आपका ओठ जो है गोलाकार हो जाएगा, मुंह गोलाकार हो जाएगा। तो जिन बैक्टीरिया के साथ कोकस शब्द लगा हो उनका आकार कैसा होगा? गोलाकार होगा। स्पाइरलम, स्पाइरलम, स्पाइरलम बैक्टीरिया, जिन बैक्टीरिया के साथ स्पाइरलम शब्द लगा हो वो स्प्रिंग के समान होते हैं। स्पाइरलम से स्प्रिंग याद करेंगे तो स्प्रिंग के आकार के होते हैं। यह है स्पाइरलम। ये कोकस है, ये दो बैक्टीरिया से मिलकर बना है, कोकस और बेसिलस। जीवाणुओं का आर्थिक महत्व, जीवाणुओं का कुछ आर्थिक महत्व भी है, जैसे भूमि की उर्वरता में वृद्धि करना। राइजोबियम बैक्टीरिया, राइजोबियम बैक्टीरिया ऐसा बैक्टीरिया होता है जो भूमि की उर्वरता में वृद्धि करता है। ये दलहनी तथा तिलहनी पौधों की जड़ों में पाया जाता है, ये राइजोबियम, राइजोबियम बैक्टीरिया। यहाँ से याद करेंगे राई, राई क्या बोलते हैं? राई सरसों को राई बोलते हैं ना, तो राई, राई से राइजोबियम बैक्टीरिया, यानी कि तिलहनी और दलहनी पौधों की जड़ों में मिलेगा, भूमि की उर्वरता को में वृद्धि करता है। दूध से दही बनना, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, जहां भी आप शब्द देखें लैक्ट, इसमें शब्द आया है लैक्ट, तो जहां भी लैक्ट देखें उसका अर्थ होता है दूध से संबंधित, उसका अर्थ होता है। ये लैक्टोज को लैक्टिक अम्ल में, बैक्टिक अम्ल नहीं, लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल में बदल देते हैं। जैविक खाद का उत्पादन करते हैं मीथेनोजेनिक बैक्टीरिया। आप देखे होंगे जिस मिट्टी को उपजाऊ बनाना होता है उसमें भेड़ बकरी इत्यादि को वहां रख देती है ताकि वो उनके मल मूत्र से खाद का निर्माण हो। क्यों? क्योंकि इसमें मीथेन का, मीथेन होता है, तो मीथेन खाद का के लिए अधिक उत्तरदायी होता है। तो जैविक खाद का उत्पादन करता है मीथेनोजेनिक बैक्टीरिया। अपमार्जक की भूमिका, अपमार्जक स्यूडोमोनास, स्यूडो का अर्थ ही होता है स्यूडो, स्यूडो का अर्थ ही होता है अपमार्जक, तो इसलिए स्यूडोमोनास बैक्टीरिया अपमार्जक की भूमिका निभाता है। रेशों की गुणवत्ता का निर्धारण कौन बैक्टीरिया करता है? क्लास्ट्रेडियम बैक्टीरिया। रेशों की गुणवत्ता, उसका क्लास कैसा है, किस प्रकार का रेशा है, अच्छा है बुरा है, फर्स्ट क्लास का है कि सेकंड क्लास का है, फर्स्ट क्लास का है, सेकंड क्लास का है, थर्ड क्लास का है, किस क्लास का है, उसकी क्लास क्या है, यानी कि गुणवत्ता कैसी है, तो क्लास से याद कर लेंगे क्लास्ट्रेडियम। तो क्लास्ट्रेडियम बैक्टीरिया रेशों की गुणवत्ता का निर्धारण करता है। स्यूडोमोनास भी करता है। दरअसल स्यूडोमोनास अपमार्जक की भूमिका निभाता है क्योंकि स्यूडो का अर्थ ही होता है अपमार्जक। चाय काफी की कड़वाहट कम करना बैसिलस मेगाथीरियम बैक्टीरिया है, बैसिलस मेगाथीरियम। जब चाय और कॉफ़ी पीते हैं तो मग में लेकर चाय कॉफ़ी पीते हैं ना, मग में लेकर चाय कॉफ़ी पीते हैं, भले ही थोड़ा सा पिए लेकिन मग में लेकर पीते हैं। तो बैसिलस मेगाथीरियम चाय और कॉफ़ी की कड़वाहट को कम करता है। प्रतिजैविकों का उत्पादन स्ट्रेप्टोकोकस ग्रीसस और स्ट्रेप्टोकोकस यूरिथ्रिड्स। प्रतिजैविक यानी कि प्रतिजैविक के लिए क्या करते हैं, ग्रीस लगा देते हैं या यूरिया छिड़क देते हैं। अगर खेत की बात है तो यूरिया छिड़क देते हैं और नहीं तो कहीं ग्रीस लगा देते हैं प्रतिजैविकों के लिए। तो प्रतिजैविकों का उत्पादन कौन करता है, स्ट्रेप्टोकोकस ग्रीसस बैक्टीरिया अथवा स्ट्रेप्टोकोकस यूरिथ्रिड्स थ्रिड्स। जीवाणुओं से हानि भी होती है, ऐसा नहीं है केवल आर्थिक महत्व है, हानि भी होती है। कैसे? भोजन विषाक्तता के यानी कि फूड पॉइजनिंग होती है। फूड पॉइजनिंग हमेशा अधिकांशतः बंद पैकेटों का भोजन से होता है। ऐसे भोजन जो बंद पैकेटों में हो रखे रहते हैं और एक्सपायर हो जाते हैं तो उनसे फूड पॉइजनिंग होता है, भोजन विषाक्तता होता है। इसके लिए क्लास्ट्रोडियम बॉटुलिज्म बैक्टीरिया उत्तरदायी होता है। यहाँ शब्द है बॉटुलिज्म, इस बोतल से रिलेट कर सकते हैं। बाटुलिन यानी कि बोतल, बोतल, बॉटुलिज्म यानी कि बोतल। तो <clears throat> बोतल क्या होता है, पानी पीने के लिए बोतल होता है। जब ट्रेन में अथवा कहीं जाते हैं तो बंद बोतल का पानी मिलता है और बंद खाना मिलता है। तो इससे याद कर सकते हैं भोजन विषाक्तता के लिए कौन उत्तरदायी है, बाटुलिनियम, क्लास्ट्रोडियम बाटुलिनियम या स्टेफाइलोकोकस, मुख्य रूप से यही है, इसे याद कर लेंगे। विनाइट्रीकरण कौन करता है, थायोबैसिलस और माइक्रोबैसिलस। थायोबैसिलस और माइक्रोबैसिलस ये दोनों विनाइट्रीकरण करते हैं। विसल्फीकरण, विसल्फीकरण के लिए कौन उत्तरदायी है, तो सल्फी से यहाँ भी सल्फी शब्द आ जाएगा, डीसल्फी, तो डीसल्फोविब्रियो, डीसल्फोविब्रियो नाम का बैक्टीरिया विसल्फीकरण के लिए उत्तरदायी है। और अनेक रोगों के कारक अनेक बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं जिनसे अनेक रोग, विभिन्न प्रकार के रोग होते हैं। ये ह्यूमन डिजीज वाले चैप्टर में पढ़ेंगे, अभी नहीं इसके बारे में। माइकोप्लाज्मा, एक है माइकोप्लाज्मा, ये भी बैक्टीरिया ही है, कुछ और नहीं है, बैक्टीरिया ही है माइकोप्लाज्मा। ये अब तक खोजी गई सबसे छोटा, सबसे छोटी जीवाणु कोशिका है, सबसे छोटा जीवाणु है माइकोप्लाज्मा। सबसे सूक्ष्म, सरल एवं आत्म प्रतिलिपिकरण करने वाला जीवाणु है, क्योंकि सबसे छोटा है इसलिए सबसे जल्दी प्रतिलिपिकरण भी कर लेता है। इनकी कोशिका में वृद्धि एवं प्रतिलिपिकरण के लिए डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है।
इनमें कोशिका भित्ति न होने के कारण इन पर प्रतिजैविकों का असर नहीं पड़ता है। दरअसल प्रतिजैविकों का, एंटीबायोटिक्स का असर ज़्यादातर वहीं पड़ता है जिनमें कोशिका भित्ति होती है। बैक्टीरिया में कोशिका भित्ति होती है तो बैक्टीरिया में कोशिका भित्ति होती है, इसलिए बैक्टीरिया में प्रतिजैविक का असर पड़ता है। लेकिन माइकोप्लाज्मा ऐसा बैक्टीरिया है जिसके पास सेल वाल नहीं होता है, कोशिका भित्ति होती नहीं है, इसलिए प्रतिजैविक का असर कम होता है इस पर। इन्हें दरअसल ये माइकोप्लाज्मा के पास कोशिका भित्ति नहीं होती है, इसीलिए इन्हें मालिक्यूट्स कहते हैं। माली का अर्थ होता है सॉफ्ट, मुलायम, और क्यूट्स का होता है स्किन, यानी कि जिनका स्किन मुलायम हो। जब कोशिका भित्ति है नहीं तो कोशिका झिल्ली है तो, तो मुलायम ही होगी, क्योंकि कठोर तो कोशिका भित्ति ही होती है ना। माइकोप्लाज्मा परजीवी अथवा मृतोपजीवी दोनों प्रकार के हो सकते हैं। ये विभिन्न हम लोग देखे भी पीछे कि दोनों प्रकार का कई प्रकार के थे। विभिन्न आकारों में पाई जाते तथा बिना ऑक्सीजन के भी जीवित रह सकते हैं। नेक्स्ट है प्रोटिस्टा। यह एक कोशिकीय यूकैरियोट्स जीव है। प्रोटिस्टा एक कोशिकीय होता है लेकिन यूकैरियोटिक होता है। पीछे हम लोग डिवाइड किए थे, देखे थे। अधिकांश प्रोटिस्ट एक कोशिकीय होते हैं, परंतु कुछ प्रोटिस्ट जैसे शैवाल, ये बहुकोशिकीय भी होते हैं शैवाल, लेकिन अधिकांशतः एक कोशिकीय होते हैं। अधिकांश प्रोटिस्ट जल में रहते हैं तथा कुछ प्रोटिस्ट आर्द्र भूमि में, जो जल में नहीं रहते हैं वो आर्द्र भूमि में रहते हैं अथवा जंतु के शरीर में पाए जाते हैं अथवा जंतु एवं पादपों के शरीर में पाए जाते हैं। जैसे प्रोटिस्टा से ही बहुत सारे मानव रोग भी होते हैं। इसको ह्यूमन डिजीज वाले चैप्टर पढ़ेंगे, रोगों वाले चैप्टर पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। लेकिन प्रोटिस्टा से रोग होते हैं, इसका मतलब शरीर में मिलते हैं, रोग उत्पन्न करते हैं, जल में पाए जाते हैं और आर्द्र भूमि में पाए जाते हैं। प्रोटिस्टा मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, जंतु संप्रोटिस्टा, पादप संप्रोटिस्टा और कवक संप्रोटिस्टा। जंतु संप्रोटिस्टा जो जंतु सम, यानी कि ऐसे प्रोटिस्टा जो जंतुओं के समान होते हैं, उन्हें जंतु संप्रोटिस्टा कहते हैं। इन्हें प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट भी कहते हैं। दरअसल हम लोग अभी आगे पढ़ेंगे जंतु के बारे में, जब जंतु के बारे में पढ़ेंगे, अभी हम लोगों ने मोनेरा पढ़ा, फिर प्रोटिस्टा पढ़ रहे हैं, प्रोटिस्टा के बाद जंतु पढ़ेंगे। तो जंतुओं में को कार्डेटा और नॉन कार्डेटा में बांटेंगे। तो नॉन कार्डेटा में दस संघों में बांटेंगे और पहला संघ ही प्रोटोजोआ होगा। इसलिए प्रोटोजोआ को प्रोटिस्टा और जंतु के बीच की कड़ी भी मानते हैं। तो जंतु संप्रोटिस्टा, इन्हें प्रोटोजोआ प्रोटिस्ट कहते हैं। अधिकांशतः विषमपोषी तथा कुछ परपोषी भी होते हैं। एग्जाम्पल में अमीबा, पैरामीशियम। अगर आपसे कोई पूछे कि अमीबा को अमरता का वरदान प्राप्त हुआ, मरता नहीं है, तो आप कह दें कि अमीबा नहीं, बहुत सारे हैं जो नहीं मरते हैं। क्यों नहीं मरते हैं? क्योंकि उनमें अलैंगिक जनन होता है, वो उनमें विखंडन द्वारा भी जनन होता है। उनको काटेंगे, दो टुकड़ा करेंगे तो दोनों एक नया जीव बन जाएंगे, एक से दो हो जाएंगे। तो इसलिए बहुत सारे हैं, सिर्फ अमीबा ही नहीं है।
नेक्स्ट है पादप सम प्रोटिस्टा। इन्हें प्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्ट कहते हैं। प्रकाश संश्लेषी प्रोटिस्ट क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके पास क्लोरोफिल होता है, इसलिए प्रकाश संश्लेषण कर पाते हैं। इनमें संचलन हेतु कशाभिकाएं पाई जाती हैं, फेलेंजिला पाई जाती हैं। एग्जाम्पल है यूग्लिना, भूरे शैवाल, नील हरित शैवाल इत्यादि। सबसे महत्वपूर्ण नील हरित शैवाल हो, समझते हैं कि हरा लगा है इसमें तो प्रकाश संश्लेषण कर पाएगा। नेक्स्ट कवक सम प्रोटिस्टा है, जो कवक के समान होते हैं। कवक अभी पढ़े नहीं है, बाद में पढ़ेंगे, पादप के साथ पढ़ेंगे उसको। इन्हें अपघटनी प्रोटिस्टा कहते हैं। अपघटनी प्रोटिस्टा क्यों? क्योंकि मृत एवं अपशिष्ट पदार्थों से अपना भोजन ग्रहण करते हैं, इसलिए अपघटनी प्रोटिस्टा कहते हैं। इनमें कोशिका भित्ति का अभाव होता है, कोशिका भित्ति नहीं होती। For example water moulds, slime moulds. Protista के लक्षण, इनकी कोशिका झिल्ली सेलुलोज, प्रोटीन एवं सिलिका की बनी होती है। सेलुलोज, प्रोटीन एवं सिलिका, सेलुलोज, सिलिका और प्रोटीन से बनी होती है, स और प से। सेलुलोज, सिलिका और प्रोटीन से बनी होती है इनका इनका कोशिका झिल्ली। इनकी कोशिका झिल्ली युक्त कोशिकांग होता है। कोशिका झिल्ली युक्त कोशिकांग तो होगा ही, क्यों होगा? क्योंकि ये यूकैरियोटिक्स से मिलकर बना है, भले ही एक कोशिका है लेकिन यूकैरियोटिक्स से मिलकर बना है ना, और यूकैरियोटिक्स में से मिलकर बना है तो कोशिकांग होगा, क्योंकि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के बारे में हम लोग कोशिका वाले चैप्टर में देख चुके हैं डिटेल्स में। इसमें एट्टी एस प्रकार का होता है, प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस प्रकार का होता है राइबोसोम्स, और इसमें यूकैरियोटिक्स में एट्टी एस प्रकार का होता है, तो इसलिए प्रोटिस्टा में एट्टी एस प्रकार का होगा। पक्षाभ और कशिका यानी सीलिया और फ्लैजेला पाए जाते हैं। इस इन सब चीज़ों को हम लोग कोशिका वाले चैप्टर में डिटेल्स में देखे थे, अगर आपने नहीं देखा तो पीछे जाकर देख लें। डाइनोफ्लैजिलेट्स जैसे प्रकाश संश्लेषी जीवों में आंतरिक थाइलेकॉइड सहित हरित लवक होता है। एक ऐसा जीव है डाइनोफ्लैजिलेट्स जिसमें हरित लवक होता है, क्लोरोफिल होता है। प्रोटिस्टा में लैंगिक जनन भी होता है और अलैंगिक जनन भी होता है, दोनों जनन हो, दोनों प्रकार का जनन होता है। ये स्वपोषी तथा विषमपोषी ये दोनों प्रकार के होते हैं प्रोटिस्टा। अब नेक्स्ट है जंतु। हम लोगों ने मोनेरा पढ़ा, फिर प्रोटिस्टा पढ़ा, अब जंतु। जंतु को पढ़ेंगे। जंतु अरस्तु ने इनका वर्गीकरण किया था, सबसे पहले अरस्तु ने किया था। इन्होंने जंतुओं को दो भागों में बांटा, एक एनईमा और एक इनईमा। एनईमा, इनईमा। हम लोग कोशिका पढ़ रहे थे तो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक पढ़े थे। यूकैरियोटिक्स में ई यू था यूकैरियोटिक्स में, और प्रोकैरियोटिक्स में पी आर, तो यानी कि यूकैरियोटिक विकसित कोशिकाएं थी तो ई यू से था, तो जो ई से ई से शुरू है वो विकसित है। यानी कि जंतु को दो भागों में बांटते हैं, एक एनाइमा एक इनाइमा। एनाइमा में लाल रक्त नहीं मिलता है, लाल रक्त जो लाल रुधिर होता है वो नहीं मिलता है, और इनैमा में लाल रक्त मिलता है। लाल रक्त, लाल रुधिर पाया जाता है इनैमा में, एनैमा में नहीं पाया जाता है। इनैमा को पुनः दो भागों में बांटा जाता है, अंडायुज ओविपोरस और जरायुज विविपोरस। अंडायुज मतलब जो अंडा देते हैं और जरायुज मतलब जो बच्चे उत्पन्न करते हैं, बच्चे देते हैं। अंडायुज में आता है मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी, सब अंडायुज है, और स्तनधारी जो है जरायुज में आता है। जंतु जगत का आधुनिक वर्गीकरण किस प्रकार से किया गया है ये देखिए। जंतुओं को दो भागों में बांटा जाता है, एक कार्डेटा, एक नॉन कार्डेटा। कार्डेटा और नॉन कार्डेटा। कार्डेटा जिनमें नोटोकार्ड पाया जाता है, नोटोकार्ड अभी बताएंगे नोटोकार्ड क्या होता है। तो जिनमें नोटोकार्ड पाया जाता है उन्हें कार्डेटा कहते हैं, और जिनमें नोटोकार्ड नहीं पाया जाता है, नोटोकार्ड नहीं पाया जाता है उन्हें नॉन कार्डेटा। नॉन मतलब नहीं और कार्डेटा मतलब कार्ड, नोटोकार्ड। तो जिनमें नोटोकार्ड नहीं पाया जाता है उन्हें नॉन कार्डेटा, और जिनमें नोटोकार्ड पाया जाता है उनको कार्डेटा बोलते हैं। जिन्हें में नोटोकार्ड्स नहीं पाया जाता है नॉन कार्डेटा, जिनमें नोटोकार्ड्स पाया जाता है कार्डेटा। अब कार्डेटा का पुनः दो भागों में बांटते हैं, एक कशेरुकी वर्टिब्रेटा और एक अकशेरुकी प्रोटोकार्डेटा। यानी कि जब ये कशेरु, इनमें कार्डेटा में क्या है, नोटोकार्ड्स मिलता है, और नोटोकार्ड्स ही कशेरुक दंड में बदल जाता है। कशेरुक अभी इस दोनों के बारे में बताएंगे अभी जस्ट क्या होते हैं। तो नोटोकार्ड्स जब कशेरुक दंड में बदल जाता है तो उन्हें कशेरुकी कहते हैं, और नोटोकार्ड्स जब कशेरुक दंड में नहीं बदलता है तो अकशेरुकी कहते हैं। इनमें नोटोकार्ड्स ही रहता है, कशेरुक के दंड में नहीं बदलता है। कशेरुकियों को पांच बार वर्गों में बांटा गया है, मत्स्य, पिक्सेस, उभयचर, एम्फीबियंस, सरीसृप, रेप्टाइल, पक्षी, एव्स और स्तनधारी ममलिया। ये पांच वर्गों में बांटा गया है कशेरुकी को। अकशेरुकी को दो वर्गों में बांटा गया है, यूरोकार्डेटा और सिफेलोकार्डेटा। उसके बाद नॉन कार्डेटा को दस संघों में बांटा गया है, Protozoa, Porifera, Coelenterata, Platyhelminthes, Nematoda, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata. ये दस संघों में नॉन कार्डेटा को बांटा गया है। ये जो होता है एक कोशिकीय होता है, ये प्रोटोजोआ एक कोशिकीय होता है और बाकी सब जो है बहुकोशिकीय होते हैं।
बाकी सब बहुकोशिकीय जीव हैं, केवल प्रोटोजोआ एक कोशिकीय जीव है। ये नॉन कार्डेटा हैं जिनमें नोटोकार्ड्स नहीं मिलते हैं, और ये कार्डेटा हैं जिनमें नोटोकार्ड्स मिलता है, ये कार्डेटा है। और इसी कार्डेटा में नोटोकार्ड जो है जब कशेरुक दंड में बदल जाता है तो उसे कशेरुकी बोलते हैं। इनको पांच वर्गों में बांटा गया है, मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी। नॉन कार्डेटा और कार्डेटा अभी हमने बताया जिनमें नोटोकार्ड्स यानी पृष्ठ रज्जु उपस्थित होता है कार्डेटा में, और नोटोकार्ड्स अथवा पृष्ठ रज्जु उपस्थित नहीं होता है यानी कि अनुपस्थित होता है नॉन कार्डेटा में। कार्डेटा में जब पृष्ठ रज्जु मिलता है तो पृष्ठीय तंत्रिका रज्जु भी पाया जाएगा, क्योंकि तंत्रिका कहाँ मिलेगी, पृष्ठ रज्जु से ही मिलेगी। तो पृष्ठ रज्जु मिलेगा तो पृष्ठीय तंत्रिका रज्जु भी मिलेगी, और पृष्ठीय रज्जु नहीं मिलेगा तो पृष्ठीय तंत्रिका रज्जु भी नहीं मिलेगा नॉन कार्डेटा में। कार्डेटा में गुदा पश्च पुच्छ पाया जाता है, संचलन में सहायक होता है गुदा पश्च पुच्छ, यानी कि पूंछ, सीधा सा कहें तो पूंछ, पूंछ की जो हड्डी होती है, पूंछ होता है जहां से पूंछ का विकास होता है, तो कार्डेटा में ये होता है। दरअसल गुदा पश्च पूंछ यानी कि जहां से पूंछ का विकास होता है तो पूंछ का विकास भी वर्टिब्रल कॉलम या पृष्ठरज्जु से ही होता है। तो इनमें पृष्ठरज्जु में मिलता है तो ये पूंछ वाला मिलेगा, इनमें नहीं मिलता है तो इनमें नहीं पाया जाएगा। तो ये कार्डेटा और नॉन कार्डेटा में अंतर है। कार्डेटा में क्लोम छिद्र पाए जाते हैं, क्लोम छिद्र, और नॉन कार्डेटा में क्लोम छिद्र नहीं पाए जाते हैं। इसके बारे में आगे अभी भी देखेंगे क्लोम छिद्र के बारे में। पृष्ठ रज्जु नोटोकार्ड्स, ये क्या होता है? उपास्थि से निर्मित एक लोचली लोचशील संरचना है जो तंत्रिका रज्जु को सहारा प्रदान करता है। ये जो पीठ के बीच में होता है, यहाँ पर पीठ के बीच में ऊपर से नीचे तक, वो होता है नोटोकार्ड्स, पृष्ठ रज्जु। और वही नोटोकार्ड्स जो है वहीं पर कशेरुक दंड में भी बदल जाता है। तो नोटो नोटोकार्ड और कशेरुक दंड में कोई जब बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, थोड़ा सा अंतर यह है कि नोटोकार्ड जो होता है वो लचीला होता है, लेकिन पृष्ठ रज्जु जो कशेरुक दंड जो होता है वो कठोर होता है। तो कशेरुक दंड कठोर क्यों होता है? क्योंकि हड्डियों से बन बन जाता है। और नोटोकार्ड्स लचीला क्यों होता है? क्योंकि वो उपास्थि से बनता है। तो ये नोटोकार्ड जो है उपास्थियों से बनता है। अस्थि और उपास्थि, हड्डी और उपास्थि क्या होता है इसको हम लोग कंकाल तंत्र में देखेंगे, अभी नहीं बताएंगे। फिलहाल इतना जान लीजिए कि अस्थियां कठोर होती हैं, उपास्थियां लचीली होती हैं। इसीलिए जो छिपकली और ये सर्प उर्प इत्यादि होते हैं वो अपने आप को बहुत ज़्यादा मोड़ लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास ये तो होता है, पृष्ठरज्जु तो होता है, लेकिन पृष्ठरज्जु कशेरुक दंड में नहीं बदलता है। हम लोग नहीं मोड़ पाएंगे उतना, क्यों? क्योंकि हमारा पृष्ठरज्जु कशेरुक दंड में बदल गया है, लेकिन उनका कशेरुक दंड में नहीं बदलता है, बदला हुआ है अभी, यानी कि वो लोचशील होता है, वो लचीली होती हैं।
कशेरुकी जंतुओं में पृष्ठ रज्जु के स्थान पर कशेरुक स्तंभ, कशेरुक स्तंभ या कशेरुक दंड यही चीज है, यही है। वर्टिब्रल कॉलम का विकास हो जाता है। इसको छोड़िए, ये है, ये आप देख सकते हैं, ये है नोटोकार्ड्स पृष्ठ रज्जु और ये है कशेरुक दंड। ये दोनों एक ही बात है, अलग अलग साइड से दिखाया गया है। तो ये कशेरुक, ये पृष्ठ रज्जु है, नोटोकार्ड्स, ये लोचशील संरचना है, ये मुड़ सकती है, लोच, लोचदार होती है क्योंकि ये उपास्थि से बनती है। और ये जो है कशेरुक दंड जो है ये मुड़ता नहीं है, ये कठोर संरचना है क्योंकि ये अस्थि से मिलकर बनता है। अस्थि उपास्थि में विशेष रूप से अंतर यह है कि अगर आप मीट खाते हैं तो आप ये जानते हैं कि मीट में जो अस्थियों को जो बहुत लचीली होती है उनको खा जाते हैं चबाकर, तो वो उपास्थि वो होती हैं। लेकिन कुछ कठोर होते हैं जिनको नहीं खाते हैं तो वो अस्थि होती हैं, यानी कि जो अस्थियाँ लचीली होती हैं उन्हें उपास्थि बोलते हैं, साधारण भाषा में ये समझ लें अभी हाल फिलहाल के लिए। तो ये नोटोकार्ड्स है और ये कशेरुक दंड है या कशेरुक स्तंभ है। नोटोकार्ड्स कार्डेटा में होता है, नॉन कार्डेटा में नहीं होता है। ये दोनों कार्डेटा में ही होते हैं, ये भी और ये भी, सिर्फ कार्डेटा में ही होते हैं, नॉन कार्डेटा में नहीं होते हैं। <clears throat> नॉन कार्डेटा में दोनों नहीं होते हैं और ये दोनों कार्डेटा में होते हैं। तो कार्डेटा में कशेरुकी और अकशेरुकी, तो कशेरुकी में ये होता है और अकशेरुकी में ये होता है। कशेरुकी प्रोटोकार्डेटा, अकशेरुकी प्रोटोकार्डेटा और कशेरुकी वर्टिब्रेटा। कशेरुकी में कशेरुक दंड पाया जाता है, इसीलिए इसे उच्च कार्डेटा या यू कार्डेटा कहते हैं। हमने बताया था कि जहां भी ई यू आता है उसका अर्थ होता है विकसित, और जहां भी पी आर वाला आता है उसका अर्थ होता है अविकसित। यानी देखिए यहाँ प्रोटो आ गया तो प्रोटो का अर्थ होता है अविकसित और यू का अर्थ होता है विकसित। तो ये कशेरुकी यू कार्डेटा, यहाँ पर यू ई यू आ गया है, यू ई यू, यू कार्डेटा में, तो ये कशेरुक दंड से मिलता है। ये प्रोटोकार्डेटा में यानी कि अकशेरुकी में कशेरुक दंड नहीं मिलता है। इसके उदाहरण हार्डमानिया और एम्फीबियाक्सिस देख सकते हैं, अभी पिक्चर दिखाएंगे। अकशेरुक में लाल रक्त नहीं पाया जाता है, कशेरुक में लाल रक्त पाया जाता है। कशेरुकियों का इनका शरीर सामान्यतः चार भागों में बटा होता है, सिर, गर्दन, धड़, पूंछ। सिर, उसके बाद गर्दन, उसके बाद ये धड़ और उसके बाद पूंछ भी होता है, जो हम लोगों के नहीं होता है पूंछ। लेकिन इसके कुछ अपवाद भी हैं, मेढक जैसे। मेढक में गर्दन नहीं होता है, अपवाद यह है कि मेढक में गर्दन नहीं होता है, पूंछ भी नहीं होता है। अकशेरुकी में द्विपार्श्वीय सममिति युक्त देह गुहा होते हैं, इनमें पूंछ नहीं पाई जाती है। द्विपार्श्वीय सममिति का मतलब कि अगर बीच से काट दिया जाए तो दोनों एक, दोनों भाग एक जैसा ही होगा, इसे द्विपार्श्वीय सममिति कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल बता दें, जैसे यहाँ बताते ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, इसको यहाँ से काट दें तो दोनों एक जैसा हो जाएगा, लेकिन ये ये कुछ इस प्रकार से बना है या इस प्रकार से बना है, इसको आप काटेंगे इसे या ऐसे भी काटेंगे तो किसी प्रकार से काटेंगे तो एक जैसा दो पार्ट एक जैसा नहीं मिलेगा, तो ये द्विपार्श्वीय सममिति नहीं दर्शाएगा, ये द्विपार्श्वीय सममिति दर्शाएगा, इसका यही मतलब होता है। कशेरुकियों में पूर्ण विकसित जैविक तंत्र मिलते हैं और अकशेरुकियों में पूर्ण अविकसित जैविक तंत्र मिलता है। जैविक तंत्र जो है अविकसित, जैविक तंत्र का मतलब बहुत सारे तंत्र होते हैं, जैसे जैसे कंकाल तंत्र, मस्तिष्क के लिए नर्वस सिस्टम, तो बहुत सारे सिस्टम अथवा तंत्र होते हैं, तो उसी को जैविक तंत्र कहते हैं। सभी तंत्रों को मिलाकर जैविक तंत्र बोलते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम इत्यादि बहुत सारे सिस्टम होते हैं। इन्हें दो छोटे वर्गों में बांटा गया है अकशेरुकियों को, कौन कौन सा? यूरोकार्डेटा और सिफेलोकार्डेटा। यूरोकार्डेटा पृष्ठरज्जु केवल लार्वा की पूंछ में मिलती है। हमने बताया अकशेरुकी में पृष्ठरज्जु ही मिलता है और कशेरुका में कशेरुक दंड मिल जाता है। तो इसमें पृष्ठरज्जु मिलता है, केवल लार्वा के पूंछ में मिलता है, और सिफेलोकार्डेटा पृष्ठरज्जु सिर से पूंछ तक विकसित होता है। और कशेरुकियों में पृष्ठरज्जु के स्थान पर कशेरुक दंड हो जाता है, तो इनमें कशेरुक दंड मिलता है। इन्हें पांच वर्गों में विभाजित किया गया है: मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी, स्तनधारी। पीछे भी देख चुके हैं इस बात को। अब कशेरुकी वर्टिब्रेटा को देखते हैं। कशेरुकियों को जो पांच वर्गों में बांटा गया है, मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी। इन पांच वर्गों में अंतर किस प्रकार किया जाता है, कौन कौन सा डिसाइड करेगा, कैसे डिसाइड होगा ये मत्स्य वर्ग का है, ये उभयचर का है, ये सरीसृप का है, ये पक्षी का है, ये स्तनधारी का है। तो कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, जैसे उसके हृदय में चेम्बर कितने हैं, कोष्टक कितने हैं, उसका परिसंचरण तंत्र कैसा है, उत्सर्जी पदार्थ उसका क्या है, उत्सर्जी अंग क्या है, श्वसनी अंग क्या है, रक्त का प्रकार कैसा है, निषेचन किस प्रकार से होता है। तो ये दो चार पांच जो हैं ऐसे प्रॉपर्टीज हैं जो ये निर्धारित करते हैं कि कौन किस में जाएगा। तो कशेरुकी जो जिन्हें पांच वर्गों में बांटा गया है, मत्स्य, उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी, इन्हें डिवाइड करते हैं। कोष्टक यानी कि उनके हृदय में चेम्बर, दो चेम्बर होते हैं। मत्स्य के हृदय में दो चेम्बर होते हैं, जिसमें से फर्स्ट आलिंद और सेकंड निलय, एक आलिंद और एक निलय होता है। ए फॉर आलिंद, एन फॉर निलय। जब दो चेम्बर होंगे तो एक आलिंद एक निलय होगा, जब चार चेम्बर होंगे दो आलिंद दो निलय होगा, जब तीन चेम्बर होंगे तो पहला दो आलिंद और एक तीसरा निलय हो जाएगा।
तो कोष्टक कितने होते हैं? मत्स्य में दो, उभयचर में तीन, दो आलिंद और एक निलय। निलय के वेंट्रिकल भी बोलते हैं, इसलिए भी लिखा है। सरीसृप में तीन, दो आलिंद एक निलय, पक्षी में चार, दो आलिंद एक दो निलय, और स्तनधारी में भी चार, दो आलिंद और दो निलय। यानी कि कहने का मतलब कि उनके हृदय में चेंबर कितने होते हैं? मत्स्य में दो, उभयचर सरीसृप में तीन तीन, पक्षी और स्तनधारी में चार चार। यानी कि मत्स्य में दो, उभयचर में तीन, सरीसृप में तीन, पक्षी में चार, स्तनधारी में चार। पहले दो है, उसके बाद दोनों में तीन तीन है, उसके बाद दोनों में चार चार है। परिसंचरण तंत्र, एक चीज और बता दें, एकल पर एक, एक बार परिसंचरण करने के लिए दो चेंबर चाहिए, एक आलिंद चाहिए, एक निलय चाहिए। तो दो चेंबर अगर होगा, दो कोष्टक होगा, एकल परिसंचरण तंत्र होगा। अगर चार चेंबर होगा, दो आलिंद और दो निलय, तो डबल सर्कुलेशन हो जाएगा। लेकिन अगर तीन होगा तो डबल सर्कुलेशन नहीं हो पाएगा, सिंगल भी नहीं हो पाएगा। सिंगल तो हो जाएगा लेकिन एक बच जाएगा, तो इसे बोलेंगे अपूर्ण दोहरा, यानी कि इनकम्प्लीट डबल। तो परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? इसमें दो है चेंबर है तो एकल परिसंचरण तंत्र मिल जाएगा इसमें। इसमें तीन है तो एक तो एकल परिसंचरण बना लेगा, एक चेंबर बच जाएगा तो दो अपूर्ण दोहरा बनाएगा, यानी कि अपूर्ण दोहरा तंत्र मिलता है इसमें। इसमें भी तीन है तो अपूर्ण दोहरा। पक्षी में चार हैं, चार हैं तो दो और दो दोहरा तंत्र मिल जाएगा। और स्तनधारी में भी चार हैं तो डबल सर्कुलेशन सिस्टम मिल जाएगा यहाँ भी। उत्सर्जी पदार्थ, मत्स्य का उत्सर्जी पदार्थ क्या है? अमोनिया। मत्स्य अमोनिया उत्सर्जित करता है। मत्स्य म शब्द आया है और अमोनिया में भी म है, तो मत्स्य अमोनिया उत्सर्जित करता है। और बाकी सब यानी कि उभयचर, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी यूरिया उत्सर्जित करते हैं। यूरिया, पक्षी दरअसल यूरिक अम्ल उत्सर्जित करता है, बाकी सब यूरिया। उत्सर्जी अंग, उत्सर्जी अंग क्या है? यानी कि उत्सर्जी पदार्थ कहाँ से उत्सर्जन होता है, सर कहाँ से होता है, तो उत्सर्जी अंग क्या है? मत्स्य में गलफड़ा होता है, गलफड़े से ही उत्सर्जन करता है ये, और बाकी सब में वृक्क अर्थात किडनी होता है। मत्स्य अमोनिया उत्सर्जित करता है और इसलिए वो गलफड़े से उत्सर्जित करता है। बाकी सब यूरिया उत्सर्जित करते हैं, वो किडनी वृक्क से उत्सर्जित करते हैं। श्वसनी अंग क्या है? मत्स्य का गलफड़ा है, जो मत्स्य के लिए जो उत्सर्जी अंग है वही श्वसनी अंग भी है, तो श्वसनी अंग क्या है? गलफड़ा है। क्यों? क्योंकि ये पानी में रहता है तो गलफड़े सांस लेता है मछली। उभयचर, उभयचर क्या करते हैं? पानी में भी रहते हैं और जल थल में भी रहते हैं, यानी जल में थल दोनों में रहते हैं। तो जब जल में रहते हैं तो तो जल में रहते हैं त्वचा से सांस लेते हैं, त्वचा अथवा मौखिक गुहा से सांस लेते हैं, और जब बाहर रहते हैं पानी से तो फेफड़े से सांस लेते हैं। तो उभयचर के लिए त्वचा, फेफड़ा और मुखी गुहा ये उत्सर्जी श्वसनी अंग है। सरीसृप फेफड़ा से सांस लेता है, पक्षी फेफड़ा से, और स्तनधारी भी फेफड़े से सांस लेते हैं। तो इन तीनों के लिए श्वसनी अंग फेफड़ा है। रक्त का प्रकार क्या है? मत्स्य में ठंडा खून होता है, उभयचर का भी खून ठंडा होता है, सरीसृप का भी खून ठंडा होता है, इन तीनों का खून ठंडा होता है। लेकिन पक्षी का गर्म खून होता है और स्तनधारी का खून गर्म होता है। गर्म खून और ठंडे खून में अंतर यह है कि जिनका खून ठंडा होता है वो टेम्परेचर के हिसाब से अपने आप को उस अनुसार ढाल सकते हैं, लेकिन जब जिनका खून गर्म होता है वो अपने आप को नहीं ढाल सकते। हम लोग जंतु में आते हैं, स्तनधारी में आते हैं हम लोग, इसलिए हम लोग खून गर्म होता है, हम लोग टेम्परेचर के अनुसार अपने शरीर के तापमान को कम अथवा अधिक नहीं कर पाते हैं। लेकिन मत्स्य, उभयचर और सरीसृप का खून ठंडा होता है, ये लोग बाह्य टेम्परेचर, वातावरण के टेम्परेचर के अनुसार अपने शरीर के तापमान को भी कम अथवा अधिक कर लेते हैं। निषेचन का प्रकार, निषेचन किस प्रकार से होता है? मत्स्य में आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार से होता है। आंतरिक निषेचन का मतलब कि मादा के शरीर के अंदर जाकर निषेचन होगा। आंतरिक निषेचन जैसे मनुष्य में हो करते हैं निषेचन, तो मादा के शरीर के अंदर जाकर निषेचन होगा। और बाह्य निषेचन का मतलब कि शरीर पर, उनके शरीर के बाहर एक छोटा सा कोश होता है, उस कोश में निषेचन होता है शरीर के बाहर ही, त्वचा के पास, तो <clears throat> त्वचा पर। तो निषेचन का प्रकार आंतरिक है या बाह्य है, ये देखते हैं। मत्स्य में आंतरिक भी होता है किन्हीं किन्हीं में, और किन्हीं किन्हीं में बाह्य होता है, क्योंकि मत्स्य एक वर्ग है ना, सिर्फ मछली का नाम नहीं, इसमें बहुत सारे वर्ग आते हैं। तो आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार का निषेचन होता है। उभयचर में बाह्य निषेचन होता है, बाह्य निषेचन उभयचर में होता है, और बाकी तीनों में आंतरिक निषेचन होता है, यानी कि सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी में आंतरिक निषेचन होता है। निवास, निवास कहाँ करते हैं ये? मत्स्य वर्ग के जीव जल में निवास करते हैं, उभयचर जल और थल दोनों में निवास करते हैं, सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी ये थल पर निवास करते हैं। सरीसृप ऐसे होते हैं जो रेंग कर चलते हैं, जो रेंग कर चलते हैं, पैरों में चार पांच अंगुलियां जिनके पाई जाती हैं, अगर पैर हो तो, सर्प के तो पैर ही नहीं होते हैं तो कहाँ से मिलेगा। कर्णपल्लव नहीं पाया जाता है सरीसृप में। कर्णपल्लव मतलब एक कान, ये कान दिख रहे हैं तो कान नहीं मिलते हैं सरीसृप में, कर्णपल्लव नहीं मिलता है। अगर पैर हो तो उनमें चार पांच अंगुलियां मिलती है, नहीं हो तो कोई बात नहीं, लेकिन वो महत्वपूर्ण क्या है कि रेंग कर चलते हैं। पक्षी क्या करते हैं? उड़ते हैं, आकाश में उड़ने वाले होते हैं, क्योंकि उनमें प्नोटिक बेन होती है, आगे बताएंगे।
और स्तनधारी कौन होते हैं? बच्चे देने वाले होते हैं। त्वचा, इनका त्वचा कैसा होता है? मत्स्य का त्वचा दृढ़ और शल्क सहित होता है। मछली पर शल्क लगे होते हैं, आप देखे होंगे इस प्रकार से, इस प्रकार से शल्क लगे होते हैं। अभी ये मछली आगे दिखाएंगे हम, तो इस पर शल्क लगे होते हैं, यानी कि खुरदरा एक त्वचा। वो शल्क यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी कि एक सा ए, आगे तो जा सकता है लेकिन पीछे आने में समस्या करता है वो शल्क, तो वो शल्क होता है, उसे शल्क कहते हैं। तो दृढ़ और शल्क सहित इनके त्वचा होता है। उभयचर का नम और शल्क रहित होता है, उभयचर में शल्क नहीं होता, जैसे मेढक को देखेंगे तो उसमें शल्क नहीं होता है ना। सरीसृप, इनका शुष्क त्वचा होता है, जैसे छिपकली को देख सकते हैं आप, या गिरगिट को देख सकते हैं, किसी को देख सकते हैं, तो उनका ये त्वचा जो होता है शुष्क होता है, सूखा हुआ होता है तथा खुरदरा होता है। आप गिरगिट को आसानी से समझ सकते हैं गिरगिट को देखकर कि उनका त्वचा बिल्कुल शुष्क है, सूखा हुआ है और खुरदरा है और शल्क सहित है। शल्क गिरगिट के ऊपर शल्क होता है ना, और ऐसे भी देख सकते हैं कि छिपकली जो है वो अपने शल्क को केंचुली के रूप में बाहर निकालती है जब पुराना हो जाता था, या सर्प भी, सांप भी अपने शल्क को केंचुली के रूप में निकालता है तो केंचुली देता है। पक्षी में पूंछ में, पूंछ व पंख में तैल ग्रंथियां पाई जाती हैं पक्षियों के, और स्तनधारियों का त्वचा जो है बालों एवं रोम, रोम से ढकी होती है, जैसे भैंस देख लीजिए, गाय देख लीजिए, या मानव शरीर को ही देख लीजिए, पूरे शरीर में बाल होता है, बाल नहीं होता है तो रोम ही होते हैं, रोम। इनेमा क्या है? इनेमा हमने बताया था अरस्तु ने दो भागों में बांटा था, एनेमा इनेमा। इनेमा क्या है? एनेमा वो होते थे जिनमें लाल रक्त नहीं पाया जाता है, और इनेमा ये होते हैं जिनमें लाल रक्त पाया जाता है। तो इन तो सब में, ये तो कशेरुकी है ना, सब कशेरुकी के प्रकार है, तो इनमें तो लाल रक्त मिलता है, तो इसे इनेमा बोलेंगे। प्रिंटिंग मिस्टेक है। इनेमा यानी कि अंडायुज कौन है, जरायुज कौन है? तो मत्स्य अंडायुज, उभयचर भी अंडायुज, सरीसृप भी अंडायुज और पक्षी भी अंडायुज, सब अंडायुज होते हैं, केवल स्तनधारी जरायुज होता है, यानी कि सब अंडे देते हैं, स्तनधारी बच्चा देते हैं। इनमें यानी कि मत्स्य में युग्मित तथा अयुग्मित मीन पंख होता है। युग्मित का मतलब जोड़ा में, अयुग्मित मतलब बिना जोड़ा। जैसे, जैसे सपोज करिए ये मछली है, तो इधर पंख होता है, इधर पंख होता है, फिर इधर पंख होता है, इधर, तो ये और ये युग्मित हैं, ये और ये युग्मित हैं, लेकिन एक पंख पीछे भी होता है, वो अयुग्मित कहलाता है। तो इस प्रकार से अभी मछली दिखाएंगे हम अगले स्लाइड में। युग्मित अयुग्मित मीन पंख होता है। उभयचर में एक से अधिक जोड़ी पलकें होती है, एक से अधिक जोड़ी, जैसे मेढक, मेढक में तीन जोड़ी पलकें होती हैं।
सरीसृप संकुचन व शिथिलन हेतु पसलियां होती हैं। सरीसृप में हड्डियां नहीं पाई जाती हैं, सरीसृप में पसलियां होती हैं। जैसे सर्प, सर्प में हड्डी नहीं होती है और पसली होती है। और हड्डी पसली में अंतर हमने थोड़ा सा अभी बताया है और ज़्यादा डिटेल्स में कंकाल तंत्र में बताएंगे। तो इसमें पसलियां होती है ताकि वो अपने आप को आसानी से मोड़ सके। छिपकली भी देखते हैं अपने आप को आसानी से मोड़ लेती है, सर्प तो पूरा लपेट लेता है। तो अगर हड्डी होता तो नहीं ऐसा हो पाता, लेकिन हड्डी नहीं होता क्या होता है, पसली होता है जो लचीली होता है। पक्षी में अग्रपाद पंखों में रूपांतरित हो जाता है। पक्षियों में अग्रपाद आगे वाला पाद होता है, केवल दो ही पैर होते हैं और दो आगे वाला पैर पंख बन जाते हैं, पंखों में रूपांतरित हो जाते हैं। और स्तनधारी में त्वचा में वसामय स्वेद ग्रंथियां होती है। मत्स्य में वायु की एक थैली होती है। वायु की थैली होती है जो दरअसल मछलियां जब जल के अंदर ज़्यादा नीचे जाती हैं तो जल का दबाव उन पर पड़ता है, तो उसको कम करने के लिए, जल का दबाव को बैलेंस करने के लिए इनमें वायु की एक थैली होती है, उसमें वायु भर लेती हैं। उभयचर में एक क्लोका होता है और सरीसृप में भी क्लोका होता है। क्लोका क्या होता है? क्लोका भी इनके शरीर के बाहर एक ऐसा कोष होता है जहाँ पर जनन मार्ग और जहाँ पर जनन मार्ग या पाचन तंत्र ये सब आकर यहीं पे खुलते हैं क्लोका में। इसको आगे फिर अभी देखेंगे क्लोका। पक्षी अस्थियां खोखली होती है पक्षियों की। खोखली क्यों होती हैं? खोखली एवं वायुक्त क्यों होती हैं? ताकि उनकी उड़ने में सहायता मिले। और स्तनधारी में दुग्ध उत्पादक ग्रंथियां होती है। आप देखते हैं कि ये सब मत्स्य, उभयचर, सरीसृप और पक्षी, ये सब के सब अंडायुज हैं। अंडायुज, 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 सब अंडे देते हैं। लेकिन स्तनधारी क्या करता है? बच्चा देता है, जरायुज है यानी बच्चा देता है, इसलिए इसमें दुग्ध उत्पादन ग्रंथियां होती हैं और इन सब में नहीं होती हैं। उदाहरण इसका देखते हैं। उदाहरण इन्हीं सब प्रॉपर्टियों के आधार पर हम लोग डिसाइड करते हैं कि कौन मत्स्य हुआ, कौन उभयचर हुआ, कौन सरीसृप हुआ, कौन पक्षी और कौन स्तनधारी। अब उदाहरण देख लेते हैं। मत्स्य के उदाहरण है रोहू, शार्क, टारपीडो, समुद्री घोड़ा इत्यादि। मेढक के उदाहरण है, सॉरी सरीसृप का उदाहरण है मेढक, पंखसरत, सेलामेंडर, गोल्डन मेंटल इत्यादि। सरीसृप का उदाहरण है छिपकली, सर्प, कछुआ, मगरमच्छ इत्यादि। पक्षी का उदाहरण है कबूतर, मोर, शुतुरमुर्ग, गिद्ध का तो उदाहरण आप जानते हैं। स्तनधारी का मनुष्य, कुत्ता, बंदर, हाथी, व्हेल, इसका भी जानते हैं। मेढक देखे ही हैं। सेलामेंडर और सरपेंटर, ये जो जैसे छिपकली होती है उसी प्रकार का होता है, उसे बिंदी बिंदी होता है। ये सेलामेंडर जल में रहता है अधिकांशतः।
ये पांच बार वर्गों में हमने बांट दिया था, कशेरुकियों को पांच वर्गों में बांट दिया हमने, आपने को दिखा दिए। अब स्तनधारी जो है जिसमें हम लोग आते हैं उनको दो भागों में फिर बांटेंगे, दो भागों में बांटेंगे स्तनधारी को, एक प्रोटोथीरिया एक थीरिया। हमने अभी बताया पिछले स्लाइड में कि जहां प्रोटो शब्द लगा हो वो होता, उसका अर्थ होता है अविकसित। तो प्रोटोथीरिया यानी कि अविकसित स्तनधारी और थीरिया अथवा यूथीरिया विकसित स्तनधारी। थीरिया को दो भागों में बांटते हैं, मेटाथीरिया यूथीरिया। अगर कोई कहे कि स्तनधारी को तीन भागों में बांटा गया है, प्रोटोथीरिया मेटाथीरिया यूथीरिया, तो वो भी सही है, गलत नहीं है। लेकिन मुख्य अच्छे से अच्छे से बांटना यही होगा कि स्तनधारी को दो भागों में बांट दीजिए, प्रोटाथीरिया और थीरिया, और थीरिया को पुनः दो भागों में बांटिए, मेटाथीरिया और यूथीरिया। प्रोटोथीरिया क्या है? इनमें चूचक विहीन स्तन नहीं पाए जाते हैं, ये अंडे देते हैं। चूचक विहीन स्तन क्यों नहीं पाए जाते हैं? दरअसल स्तनधारी बच्चे देते हैं, अंडे नहीं देते हैं। लेकिन कुछ इसके अपवाद हैं। अपवाद क्या है? अपवाद को ही प्रोटोथीरिया कहा गया है। इस अपवाद को ही प्रोटोथीरिया कहा जाता है, जो चूचक विहीन स्तन जिनके पास नहीं होता है, क्योंकि ये अंडे देते हैं, इनमें बाह्य कर्ण पल्लव नहीं पाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल आर्निथोनकिंस, एकिडना और प्लेटिपस इसके उदाहरण है। थीरिया क्या है? इनमें चूचक विहीन स्तन पाए जाते हैं, ये बच्चे देते हैं, इनमें बाह्य कर्ण पल्लव पाया जाता है। एग्जाम्पल है कंगारू, डाइडेल्फिस, पेंगोलिन, छछूंदर मनुष्य और व्हेल। यानी कि थीरिया में क्या होता है? चूचक विहीन स्तन पाए जाते हैं, बच्चे देते हैं। चूचक विहीन स्तन क्यों पाए जाते हैं? क्योंकि ये बच्चे देते हैं, बच्चों को दूध पिलाना होता है, और कर्ण पल्लव भी इसमें पाया जाता है। मेटाथीरिया और यूथीरिया। मेटाथीरिया ये अपरिपक्व बच्चे देते हैं, बच्चे तो दोनों देते हैं क्योंकि दोनों थीरिया के उदाहरण हैं, लेकिन अप मेटाथीरिया जो है अपरिपक्व बच्चे देते हैं और बच्चे का विकास माता के उदर में स्थित मार्सुपियल थैली में होता है। ये कंगारू में मार्सुपियल थैली होता है। जैसे आप कंगारू को देखते हैं, कंगारू अविकसित बच्चा पहले दे देता है और बच्चा देकर उसे अपनी थैली में रख लेता है, वहीं उसका पालन पोषण होता है, उसे मार्सुपियल थैली बोलते हैं। थीरिया जो, यूथीरिया जो है, यू शब्द लगा है इसमें, ई यू शब्द लगा है, इसका मतलब विकास हो चुका है, यानी कि ये परिपक्व बच्चे देते हैं और बच्चे बच्चे माता के गर्भाशय में ही विकसित हो जाते हैं, सब बच्चे देते हैं। मेटाथीरिया स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, लेकिन इनके चूचक क्रिट्स जो है मार्सुपियल थैली में खुलते हैं। मार्सुपियल थैली में क्यों खुलते हैं? क्योंकि अपने अपरिपक्व बच्चे को मार्सुपियल थैली में ही रखती हैं, वहीं पालन पोषण होता है, तो इनके चूचक जो है मार्सुपियल थैली में ही खुलते हैं।
यूथीरिया, इनके स्तन ग्रंथियां पूर्ण विकसित होती हैं और इनमें स्तनाग्र टिट्स पाए जाते हैं, यानी कि अग्रभाग में स्तनाग्र पाए जाते हैं क्योंकि ये विकसित बच्चे का जन्म देती हैं। मेटाथीरिया एक दंती होती है, मोनोहाइड्रोंट, मोनोफाइडोंट होते हैं। एक दंती मतलब एक बार दांत आते हैं, और यूथीरिया बहुदंती होते हैं। मेटाथीरिया के उदाहरण है कंगारू और डाइडेल्फिस। ये आपको कंगारू है, ये कंगारू देख सकते हैं, और ये डाइडेल्फिस है। और एक कंगारू को ये मार्सुपियल थैली है नीचे, ये मार्सुपियल थैली में अपने बच्चे को रखा हुआ है कंगारू, ये भी देख सकते हैं। यूथीरिया का उदाहरण है पेंगोलिन, छछूंदर, व्हेल, मनुष्य, खरगोश, गधा। ये है पेंगोलिन, ये छछूंदर, ये मनुष्य है। मनुष्य को तो देखकर खुशी हो जाएंगे आप। ये मनुष्य है, ये गधा है, ये खरगोश है, और ये भी पेंगोलिन ही है। दरअसल ये जब खतरा महसूस करता है ना, जब खतरा महसूस करता है तो इस प्रकार से गोलाकार हो जाता है और ये अपने आप को ढक लेता है, क्योंकि इसका शल्क जो है, इसी को शल्क भी बोलते हैं। मछलियों में इस प्रकार का शल्क होता है। ये, ये शल्क जो है, इसका जो शल्क है कठोर होता है, बहुत कठोर होता है, इसलिए इसकी सुरक्षा करता है ये शल्क। मत्स्य वर्ग के जीवों के शरीर में वायु की एक थैली होती है जो अत्यधिक गहराई में जाने पर जलदाब को नियंत्रित करती है। मत्स्य वर्ग के जीवों में वायु की एक थैली होती है जो अत्यधिक जब गहराई में जाते हैं तो जलदाब को नियंत्रित करने के लिए होती है। उपास्थिल कंकाल वाली मछलियों को कॉन्ड्रिक्थाइस और अस्थिल कंकाल वाली मछलियों को ऑस्टियोथाइस कहते हैं। दरअसल जहां भी शब्द आप देखेंगे ऑस्टियो तो उसका अर्थ होता है हड्डी, जैसे ऑस्टियोलॉजी हड्डियों के, हड्डियों का अध्ययन, या ऑस्टियोलॉजिस्ट हड्डी रोग हड्डी रोग विशेषज्ञ। तो ऑस्टियो का, ऑस्टियो का अर्थ होता है हड्डी, तो हड्डियों वाली, अस्थिल का मतलब हड्डी, अस्थिल कंकाल वाली मछलियों को इसीलिए ऑस्टियोथाइट कहते हैं, और कॉन्ड्रिक्थाइट उपास्थि अंकल, उपास्थि कंकाल वाली मछलियों को बोलते हैं। क्लोका क्या है? क्लोका भी हम देखे थे, तो क्लोका शरीर के बाहर स्थित ऐसा कोष होता है जिसमें आहार नाल, मूत्रनली और प्रजनन गुहा यहीं पर आकर खुलते हैं। मेढक में तीन जोड़ी पलकें होती हैं, एक पारदर्शी होती है, दूसरा अर्ध पारदर्शी होती है और तीसरा अपारदर्शी होती है। अधिकतर सरीसृप अपेक्षाकृत गर्म वातावरणीय स्थल में निवास करते हैं। अधिकतर सरीसृप अपेक्षाकृत गर्म, गर्म स्थलीय वातावरण में निवास करते हैं। क्यों? क्योंकि उनका खून ठंडा होता है ना। परंतु कुछ सरीसृप जलीय वातावरण में भी निवास करते हैं। सरीसृप कुछ जलीय वातावरण में भी निवास करते हैं, जैसे सेलामेंडर। सेलामेंडर बिल्कुल गिरगिट के समान ही होता है, गिरगिट देखे होंगे, गिरगिट के समान ही होता है, सिर्फ बिंदी बिंदी होती है।
सर्प तथा छिपकली केंचुले के रूप में अपने मृत शल्कों को क्या करते हैं, हमने बताया अभी आपको। सरीसृप के हृदय में तीन चैम्बर होता है, परंतु मगरमच्छ का हृदय चार चैम्बर में होता है। दरअसल हम लोग अभी पिछले स्लाइड में देखे थे कि सरीसृप के हृदय में तीन चैम्बर होता है, मत्स्य में दो चैम्बर, उभयचर में तीन चैम्बर, सरीसृप में भी तीन चैम्बर। तो सरीसृप में तीन चैम्बर होता है और मगरमच्छ भी सरीसृप में आता आता, लेकिन मगरमच्छ के हृदय में चार चैम्बर होते हैं, इसलिए मगरमच्छ को सरीसृप में न रखकर स्तनधारी में रख दिया जाता है। ये मगरमच्छ जो है अपवाद है, तो अपवादों को विशेष रूप से ध्यान देंगे। ये क्लोका है, आप ये देख सकते हैं, ये क्लोका, यहाँ पर क्लोका है मेढक में। तो इसी प्रकार से क्लोका शरीर के बाहर स्थित कोश होता है, जहाँ पे जनन मार्ग इत्यादि खुलते हैं। ये मगरमच्छ है, इसके हृदय में चार चैम्बर होते हैं, इसीलिए इसको अपवाद के श्रेणी में। वैसे है तो ये सरीसृप ही, क्योंकि रेंग कर चलता है, रेंग कर चलता है, कर्ण पल्लव नहीं मिलता है, खून ठंडा होता है, तो ये सरीसृप ही है। ये इन पर शल्क मिल रहे हैं, शल्क मिल रहे हैं, इनकी त्वचा खुरदरी है, तो ये सब सरीसृप वाले सब इसमें गुण मिलते हैं। लेकिन एक गुण इसको अलग करता है, इसके हृदय में चार चैम्बर हो जाते हैं, होने चाहिए थे तीन, लेकिन चार चैम्बर होते हैं। ये सर्प है, ये केंचुली अपना अलग कर रहा है, ये छिपकली है, ये भी अपना केंचुली अलग कर रही है, इसी को केंचुली को ही शल्क बोलते हैं। पक्षियों के पूंछ में तैल ग्रंथियां पाई जाती हैं, परंतु शुतुरमुर्ग और तोता में तेल ग्रंथियां नहीं होती हैं। हमने पीछे अभी स्लाइड में देखा कि पक्षियों के पूंछ में तेल ग्रंथियां मिलती है, लेकिन इसके दो अपवाद आ गए यहाँ पर, शुतुरमुर्ग और तोता, इसमें तेल ग्रंथियां नहीं मिलती हैं, इन दोनों को याद करेंगे। पक्षियों के आहार नाल में अतिरिक्त कोश पाए जाते हैं, एक होता है क्राप और एक होता है पोषणी। क्राप क्या करता है, भोजन का संग्रहण कर उसे मुलायम बनाता है क्राप, और पोषणी क्या करता है, भोजन को पीसने और लुगदी बनाने का कार्य है। प से पोषणी, प से पीसने की काम आता है, और क्राप जो होता है मुलायम बनाता है। पक्षियों की दृष्टि तीव्र होती है, इसलिए वे दूर से ही किसी चीज़ को देख लेते हैं, उनकी दृष्टि बहुत तीव्र होती है, लेकिन घ्राण शक्ति बहुत कम होती है, सूंघने की क्षमता बहुत कम होती है उनके पास। इनमें जनन छिद्र एवं गुहा मार्ग संयुक्त होते हैं, जनन छिद्र और गुहा मार्ग संयुक्त होते हैं, इनमें एक ही होता है। सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है, इसका अंडा सबसे बड़ी कोशिका भी है, सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग है। और सबसे छोटा पक्षी हमिंग बर्ड है, जिसे गुंजन पक्षी कहते हैं। इसका भार केवल दो ग्राम का होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गुंजन पक्षी है, हथेली का भी इतना सा, हथेली में भी वो इतना छोटा है कि हथेली में से भी बहुत छोटा है गुंजन पक्षी। उड़ने में असमर्थ पक्षी कौन है? शुतुरमुर्ग, एमू, कीवी, पेंगुइन। ये अपने भार की वजह से नहीं उड़ पाते हैं, क्योंकि ये इतने भारी हो जाते हैं कि उड़ नहीं पाते हैं। स्तनधारियों में बाह्य कर्ण पल्लव पाए जाते हैं। कान के तीन भाग होते हैं, बाह्य, मध्य और आंतरिक।
ये है शुतुरमुर्ग, ये एमू है, ये कीवी है। ये शुतुरमुर्ग पर मैडम बैठी हुई हैं, इन्हें ये देख लीजिए, शुतुरमुर्ग तो यहाँ देख लिए। <laughs> हाँ, क्योंकि शुतुरमुर्ग की सवारी कर रही हैं, पता नहीं किस किस चीज़ की सवारी करेंगी ये, किसी किसी बैठेंगी ये। हमिंग बर्ड ये है, अभी पीछे देखे थे गुंजन पक्षी, ये पेंगुइन है। सांप को छोड़कर सभी सरीसृप में केंद्रिका युक्त आरबीसी पाई जाती है, लेकिन सांप में नहीं पाई जाती है, इसलिए सांप अपवाद है, इसको भी ध्यान देंगे। स्तनधारियों में एक जोड़ी पेशी डायाफ्राम होता है जो श्वसन में सहायता करता है। करंट मारने वाली मछली टारपीडो है, यह एक बार में सत्तर से अस्सी वोल्ट तक करंट मारती है, अपनी सुरक्षा के लिए मारती है। जब भी करंट मारती है तब काफ़ी इसकी ऊर्जा वेस्ट हो जाती है, इसलिए हमेशा करंट नहीं मारती है। करंट तभी मारती है जब तो बहुत ज़्यादा खतरा महसूस होता है। व्हेल मछली के हृदय में चार चैम्बर होने के कारण इसे स्तनधारी वर्ग में रखा गया है। व्हेल मछली, व्हेल है तो इसे मत्स्य वर्ग में रखना चाहिए, लेकिन मत्स्य वर्ग में न रखकर स्तनधारी वर्ग में रखा गया है। क्यों? कि इसके हृदय में चार चैम्बर मिलते हैं, इसीलिए। जिस प्रकार से मगरमच्छ वाला मैटर था, तो इसे भी याद करेंगे। व्हेल मछली को अपवाद है ये व्हेल मछली। चमगादड़ के कान होते हैं, बाह्य कर्ण पल्लव तथा ये बच्चे देते हैं तथा इन्हें दूध पिलाते हैं, तथा चमगादड़ स्तनधारी में रखा गया है। चमगादड़ को अगर पक्षी में रखते तो पक्षी तो अंडे देते हैं ना, लेकिन चमगादड़ क्या करता है, बच्चा देता है और दूध दूध पिलाता है, इसलिए चमगादड़ को पक्षी में नहीं रख कर करके स्तनधारी में, में रख दिया गया है, क्योंकि पक्षियों के कान भी नहीं होते और इसके कान भी होते हैं, तो स्तनधारी वाले गुण इसमें मिलते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये व्हेल मछली है, ये चमगादड़ है, व्हेल मछली है, ये चमगादड़ है और ये टारपीडो है। ये टारपीडो है, करंट मारने वाली मछली टारपीडो है। अब नन कार्डेटा, हमने कार्डेटा को देख लिया, अब नन कार्डेटा को देखते हैं। दस संघों में बांटेंगे, प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, नेमेटोडा, एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, ये सब जो है कि दस संघों में बांटेंगे। पहला है प्रोटोजोआ। ये यूकैरियोटिक्स एक कोशिकीय जीव होते हैं जो जल में रहते हैं। प्रोटोजोआ आप देख रहे हैं, सामने दिख रहा है। कुछ प्रोटोजोआ जीवों में प्रकाश संश्लेषण करने की क्षमता होती है, अतः इन्हें प्रोटोफाइटा या प्रारंभिक पादप कहते हैं। प्रोटोफाइटा या प्रारंभिक पादप। अगर पूछे कि प्रोटोफाइटा कौन सा संघ होता है तो आप प्रोटोजोआ ही बताएंगे। स्वतंत्र सहजीवी और परजीवी सहभोजी सभी रूप में मिलते हैं, लेकिन अधिकांशतः विषमपोषी होते हैं। हम लोगों ने हम लोगों ने इसको मोनेरा संघ में देखा था, पढ़ा था, मोनेरा से ही संघ से ही उठकर आया है। इनमें गमन हेतु कूटपाद कसाबिकाएं पाई जाती हैं, फेलेंजिला पाई जाती हैं। ये लैंगिक तथा अलैंगिक जनन करते हैं। लैंगिक जनन कौन करता है? अमीबा। अमीबा लैंगिक जनन करता है। अलैंगिक जनन कौन करता है? प्लाज्मोडियम, टेक्सोप्लाज्मा, एपिकॉम्प्लेक्सा, ये सब अलैंगिक जनन करते हैं। कुछ स्वतंत्र प्रोटोजोआ होते हैं जैसे अमीबा, यूग्लिना, पैरामीशियम, और कुछ परजीवी प्रोटोजोआ होते हैं जैसे Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, Entamoeba gingivalis, ये दांतों में पायरिया रोक देता है हिस्टोलिका जिंजिवालिस। पोरीफेरा संघ, ये पोरी का अर्थ होता है छिद्र, पोरी का अर्थ होता है छिद्र, तो ये छिद्रयुक्त जीव होते हैं, यानी कि इनके शरीर में छिद्र बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा छिद्रों से इनका शरीर भरा होता है। आप इसमें देख सकते हैं एक जीव है जिसके शरीर में बहुत सारे छिद्र हैं, बहुत सारे छिद्र हैं। अतः इन्हें स्पंज कहते हैं क्योंकि उन छिद्रों में पानी सोखने की इनकी क्षमता होती है, इसलिए इन्हें स्पंज कहते हैं। ये समुद्री जीव हैं जो चलने में सक्षम नहीं होते हैं, चलने में सक्षम नहीं होते हैं, इसलिए किसी दृढ़ आधार से चिपके होते हैं। आप देख सकते हैं किसी दृढ़ आधार से चिपका हुआ है, लग रहा है कि घास घास फूस है, लेकिन घास फूस नहीं है, जीव है, समुद्री जीव है। इनका आकार अनियमित होता है, देख ले सकते हैं इनका क्या आकार है, अनियमित ही है, असिमेट्रिकल। ये उभयलिंगी होते हैं, उभयलिंगी, उभयलिंगी का मतलब कि मेल जनन तंत्र, मेल जनन और फीमेल जनन दोनों इनमें ही पाए, एक ही शरीर में, एक ही जीव में दोनों पाया जाता है, मेल और फीमेल दोनों। ये लैंगिक और अलैंगिक जनन दोनों करते हैं। लैंगिक जनन कौन करता है? मुकुलन और विखंडन द्वारा होता है लैंगिक जनन। मुकुलन का मतलब कि, विखंडन का मतलब कि उनसे थोड़ा सा भाग शरीर के, थोड़ा सा शरीर से थोड़ा सा भाग टूट कर अलग हो जाए और वो नया जीव बन जाता है, ये विखंडन बोलते हैं। मुकुलन का अर्थ होता है उनके शरीर से एक जैसे पौधों में कली उत्पन्न होती है उसी प्रकार से उनके शरीर से एक कली के रूप में उत्पन्न होता है और थोड़ा बड़ा होकर टूट कर अलग हो जाता है उसे, और नया जीव जीव बन जाता है, उसे मुकुलन बोलते हैं। लैंगिक जनन कैसे होता है? युग्मक संलयन द्वारा लैंगिक जनन होता है। इनमें पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, रुधिर परिसंचरण तंत्र तथा संवेदी अंग कुछ नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि एक कोशिकीय है ना, क्या मिलेगा इसमें, एक कोशिकीय है तो, तो पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, रुधिर परिसंचरण तो कुछ नहीं मिलता है। इनमें छोटे छोटे छिद्रों को आस्टिया कहते हैं। हमने अभी बताया कि छिद्रयुक्त है, पोरी का मतलब ही होता है छिद्र, तो ये छिद्र होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे छिद्र आपको दिख रहे हैं, इन छिद्रों को नाम है आस्टिया, छिद्रों का नाम है आस्टिया। और एक बड़ा छिद्र होता है ओस्कुलम बोलते हैं। एक बड़ा छिद्र कहीं दिख रहा होगा, ये शायद दिख रहा है बड़ा छिद्र, तो बड़ा छिद्र को ओस्कुलम बोलते हैं, बड़ा छिद्र ओस्कुलम और छोटा छिद्र आस्टिया। इसके उदाहरण है स्पांजिला, साइकान।
ये स्पांजिला है, ये साइकान है, ये साइकान है, हाइलोनेमा, ये हाइलोनेमा है, और यूप्लेक्टेला, ये यूप्लेक्टेला है। तो ये आप यहाँ देख देख लिए पोरीफेरा को। नेक्स्ट है सिलेंट्रेटा या नाइडेरिया। सिलेंट्रेटा को ही नाइडेरिया भी कहते हैं। तो सिलेंट्रेटा या नाइडेरिया ये उत्तक विहीन, उत्तक युक्त पहला प्रोटोजोआ जो था, प्रोटोजोआ, उसके बाद पोरीफेरा, उसके बाद सिलेंट्रेटा। ये एक, एक उत्तक युक्त को बहुकोशिकीय जीव हैं, सभी बहुकोशिकीय हैं। प्रोटोजो प्रोटोजोआ को छोड़कर बाकी सब बहुकोशिकीय हैं। इनके शरीर में सिलेंट्रान नामक देह गुहा होता है। सिलेंट्रेटा है तो सिलेंट्रान, सिलेंट्रेटा में सिलेंट्राट नामक देह गुहा होगा और ये यहाँ से भोजन का पाचन होता है। दरअसल ये आप देख सकते हैं जीव है, हाइड्रा इसका नाम है, ये हाइड्रा है और इसके शरीर में ये जो है ये रिक्त स्थान होता है, इसे ही सिलेंट्रान बोलते हैं। देह गुहा को सिलेंट्रान बोलते हैं। ये जलीय जीव है जो सागरों की तलछटी एवं चट्टानों से संबंध रहते हैं। आप कई जगहों पर देखे होंगे इसे, ऐसे तैरते हुए देखे होंगे इसको, पानी में घूमते हुए। ये एकल या समूह में गतिहीन या तैरते हुए पाए जाते हैं, यानी कि एक एकल भी मिलते हैं, समूह में भी मिलते हैं, गतिहीन भी मिलते हैं, कभी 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 तैरते हुए भी मिलते हैं। इनका शरीर कोशिकाओं की द्विस्तरीय संरचना से निर्मित होती है। दोनों संरचनाओं के मध्य मेसोग्लिया, जिसे अकोशिकीय स्तर कहते हैं, तो मेसोग्लिया स्तर पाया जाता है। द्विस्तरीय संरचना का मतलब कि त्वचा में दरअसल तीन परतें जब होती है तो मेसोडर्म, इंडोडर्म, मेसोडर्म और इंडोडर्म, ये तीन स्तरीय पाई जाती हैं। और जब द्विस्तरीय होती है तो मेसोडर्म यानी बीच वाला नहीं पाया जाता है, तो ये द्विस्तरीय हैं। इनमें भोजन का ग्रहण या उत्सर्जन हेतु एक ही छिद्र होता है, यही छिद्र है और यहीं से भोजन का ग्रहण भी होता है और उत्सर्जन भी होता है, दोनों काम यहीं से होता है। इनमें परिसंचरण तंत्र तथा संवेदी अंगों का भाव होता है। परिसंचरण तंत्र कहाँ से होगा? खून मिलता ही नहीं है तो परिसंचरण तंत्र नहीं होगा, तो परिसंचरण तंत्र संवेदी अंगों का अभाव होता है। इनमें रक्त नहीं पाया जाता है, ये नन कार्डेटा है ना, तो इसमें रक्त नहीं मिलता है। नाइडेरिया संघ के चमकीले तथा पारदर्शी जीवों को टेनिफोरा कहा जाता है, टेनोफोरा। इसी संघ के यानी सिलेंट्रेटा संघ के जो चमकीले और पारदर्शी जेले, जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए बताएं तो जेलीफिश, जेलीफिश बिल्कुल पारदर्शी होती है, तो ऐसे जीवों को टेनोफोरा कहा जाता है, जैसे जेलीफिश, ओलेरिया। इसके उदाहरण क्या है सिलेंट्रेट्स के? हाइड्रा, मूंगा या कोरल, मूंगा, कोरल।
हाइजेलिया, राइजोस्टोमा, ट्यूबेलेरिया, सी एनमोन, ये सब इसके उदाहरण है। सिलेंट्रेट्स जीवों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, एक पालिप सिलेंट्रेट, एक मेड्यूसा सिलेंट्रेट। पालिप सिलेंट्रेट सिलेंट्रेट क्या होता है? ये स्थिर एवं अचल होते हैं। ऐसे सिलेंट्रेट्स जो स्थिर होते हैं, हमने बताया अभी यहाँ से ना, ये तैरते भी हैं और स्थिर भी होते हैं। तो जो स्थिर होते हैं उन्हें पालिप सिलेंट्रेट कहते हैं, और जो तैरते रहते हैं यानी स्वतंत्र रूप से तैरते रहते हैं उन्हें मेडुसा सिलेंट्रेट कहते हैं। पालिप सिलेंट्रेट जो स्थिर होते हैं वे अलैंगिक जनन करते हैं। जब हैं स्थिर, तैर नहीं रहे हैं, तो कहाँ से मेल और फीमेल के पास जाएगा और फीमेल मेल के पास कहाँ से जाएगा, तो इसलिए ये अलैंगिक जनन करते हैं जिसमें विखंडन और मुकुलन होता है। और मेडुसा सिलेंट्रेट जो स्वतंत्र रूप से तैरते रहते हैं वो एक दूसरे के पास जाते हैं, इसलिए इनमें लैंगिक जनन होता है। नेक्स्ट है प्लेटी हेलमेंथीज। प्लेटी, प्लेट का अर्थ होता है चपटा, तो इन्हें चपटी कृमि भी बोलते हैं या फीता कृमि भी बोलते हैं। टेप वार्म, टेप है टेज नहीं है, टेप वार्म बोलते हैं इसे, टेप वार्म, फीता कृमि, क्योंकि फीते के समान होते हैं ना। इस जीव को आप लोगों ने देखा होगा, ये बरसात के दिन में घूमते रहते हैं ऐसे ही रोड पर, तो इस जीव को आपने देखा होगा। यह है फीता कृमि या चपटे कृमि, इसे प्लेटी हेलमेंथिज कहते हैं साइंस के लैंग्वेज में। अधिकांशतः परजीवी होते हैं तथा रोग उत्पन्न करते हैं। इनका शरीर चपटा, कोमल तथा विभिन्न खंडों में विभाजित प्रतीत होता है। इनमें देह गुहा का अभाव होता है, देह गुहा इसमें नहीं होता है। ये स्वतंत्र सूक्ष्म आकार से लेकर दो फीट लंबे तक हो सकते हैं, अलग अलग हो सकते हैं। ये उभयलिंगी होते हैं। उभयलिंगी, अभी, अभी मैंने बताया उभयलिंगी क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए देखें तो प्लेनेरिया, फैसियोला, टीनिया ओलिसियम, फीताकृमि, टीनिया सोमानेटा, ये प्लेटी हेलमेंथीज है। प्लेटी हेलमेंथीज को कई वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, जैसे टेरबेलेरिया, ट्रेमेटोडा और सेस्टोडा। इतना वर्गीकरण हम लोग नहीं देखेंगे, सिर्फ नाम देख लिए वही काफ़ी है। बस इतना जानिए कि ये प्लेटी हेलमेंथीज है जो चपटे आकार के होते हैं, फीताकृमि। नीमेटोडा, इन्हें एस्क्लेमिन्थीज या गोल कृमि कहते हैं, क्योंकि ये गोल होते हैं। आप देख सकते हैं ये जीव को बिल्कुल गोल है ना, तो ये गोल कृमि इसे बोलते हैं। इनके शरीर पर छल्ला क्यूटिस नामक सुरक्षात्मक आवरण पाया जाता है। इनके बाहर छल्ले होते हैं जो इनकी सुरक्षा देने का कार्य करते हैं। इनमें दो छिद्र होते हैं, एक भोजन ग्रहण करने के लिए और उत्सर्जन के लिए, यानी कि भोजन ग्रहण करने के लिए इनमें अलग होता है, उत्सर्जन के लिए अलग छिद्र होता है।
ये स्वच्छ या खारे जल में तथा भूमि में पाए जाते हैं। भूमि में मिलते हैं, स्वच्छ और खारे जल में मिलते हैं। ये स्वतंत्र जीवी एवं परजीवी दोनों प्रकार के होते हैं। स्वतंत्र जीवी कृमियों की संख्या मृदा में अधिक होती है। ये मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं, जैसे केंचुआ होता है उसी प्रकार से ये भी। परजीवी कृमि जैसे पिन वर्म्स मुख्यतः बच्चों की आंतों में मिलते हैं। आपने देखा होगा कि जो है कि बच्चों में कभी-कभी बीमारी हो जाती है तो बच्चों की आंतों में एक कृमि मिलने लगता है, पिन वर्म्स। इसका एग्जाम्पल है ascariasis, filariasis, hookworms, pinworms, whipworms. Annelida या सीलोमेटा, एनेलिडा या सीलोमेटा। एनेल, एनेलिडा का अर्थ होता है फ्रेगमेंट, एनेलिडा का अर्थ होता है फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट मतलब विखंडित, विखंडित। आप ये केचुआ देख रहे हैं इस यहाँ पर, ये इनका शरीर कई भागों में ऐसे प्रकार से विखंडित है। ऐसा लगता है जैसे कई चूड़ियों को अगर जोड़कर आप देखेंगे, कई चूड़ियों को सटाकर एक जगह देखेंगे तो फ्रेगमेंट आपको दिखेगा, फ्रेगमेंट विखंडित दिखेगा। उसी प्रकार से इनका शरीर होता है। इनकी भी आकृति गोल कृमि के समान होती है, परंतु इनका शरीर आंतरिक एवं बाह्य दोनों स्तरों पर विखंडित होता है। अतः ये गति कर सकते हैं, केचुआ गति कर सकता है। ये समुद्री जल, ताजे जल, नमयुक्त भूमि में निवास करते हैं। ये गोबर सोबर में पाए जाते हैं क्योंकि वहाँ नमी होती है, नमयुक्त भूमि में। इनकी लंबाई कुछ मिलीमीटर से लेकर तीन मीटर तक हो सकती है। अलग अलग होते हैं, अलग अलग प्रकार के। सर्वप्रथम देह गुहा का वास्तविक विकास एनेलिडा, एनेलिडा में ही हुआ था। देह गुहा की उपस्थिति के कारण इन्हें सीलोमेट कहते हैं, क्योंकि सीलोमेट का अर्थ ही होता है देह गुहा। इनमें तंत्रिका तंत्र तथा बंद उत्सर्जन तंत्र पाए जाते हैं। तंत्रिका तंत्र और बंद उत्सर्जन तंत्र मिलते हैं। ये सतह द्वारा ही श्वसन करते हैं, क्योंकि इनमें श्वसन के लिए अलग अंग नहीं होता तो सतह द्वारा श्वसन करते हैं। एग्जाम्पल है केंचुआ, जोंक, लम्सवर्ग, पालिकाइट्स। केंचुआ और जोंक को तो जानते ही होंगे, बाकी इनको जाने या न जाने। आर्थ्रोपोडा सबसे बड़ा संघ है ये आर्थ्रोपोडा। इसमें दस लाख से भी अधिक जीवों की खोज हो चुकी है आर्थ्रोपोडा में। जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है। ये सभी प्रकार के पर्यावरण जैसे जल में, भूमि में, मृदा में, वनस्पतियों में हर जगह पाए जाते हैं। आप इन सबको देख सकते हैं, ये हमारे आसपास देखे जाने वाले ये आर्थ्रोपोडा संघ के जीव हैं। इनका बाह्य कंकाल काइटिन का बना होता है। इनका शरीर सिर, वक्ष तथा उदर में विभाजित होता है। इनकी शारीरिक संरचना द्विपार्श्विक सममिति बाइलेटरल सिमेट्री दर्शाती है। श्वसन अंग होता है जलीय आर्थ्रोपोडा और स्थलीय आर्थ्रोपोडा। जलीय आर्थ्रोपोडा यानी कि जल में ऐसे आर्थ्रोपोडा जो जल में रहते हैं वो क्लोम गिल्स द्वारा सांस लेते हैं, और ऐसे आर्थ्रोपोडा जो स्थल पर रहते हैं वो श्वास नली ट्रैकिया के द्वारा सांस लेते हैं।
ये एक लिंगी यूनिसेक्सुअल होते हैं तथा इनके जीवन चक्र में लार्वा अवस्था पाई जाती है। जैसे तितली लार्वा से ही बनती है ना, तो सब लार्वा अवस्था इनके जीवन चक्र पर। एग्जाम्पल के तौर पर कीट, मकड़ी, तितली, केकड़ा, बिच्छू, चींटी, कनखजूरा, झींगा, मछरा, कॉकरोच इत्यादि सब हैं। आप ये सब देख सकते हैं, इन जीवों को पहचानते भी होंगे। मोलस्का, मोलस्का अर्थ होता है सॉफ्ट। तो मोलस्का क्या है? ऐसे जीव जो सॉफ्ट होते हैं। ये देखिए, ये जीव सॉफ्ट है और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं इसलिए कठोर खोल में बंद होते हैं। ये देख रहे हैं कठोर खोल, कैल्शियम कार्बोनेट का खोल है, इसमें बंद है ये जीव। तो यह जंतु का दूसरा सबसे बड़ा संघ है। पहला कौन सा था? आर्थ्रोपोडा, जिसमें 10 लाख से अधिक जीवों की खोज हो चुकी थी। दूसरा सबसे बड़ा संघ है मोलस्का, जिसमें साढ़े आठ लाख जीवों की खोज हो चुकी है। इनका शरीर कोमल होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री के कवच में बंद होता है। ये जलीय जीव हैं तथा इनमें खुला परिसंचरण तंत्र होता है। खुला परिसंचरण तंत्र मतलब कि ऐसे ही प्रवाह होता रहता है। जैसे हम लोग सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ेंगे तो देखेंगे बंद परिसंचरण तंत्र नलियों में प्रवाह होता है और खुला परिसंचरण ऐसे ही प्रवाह होता रहता है। इनका आकार वन मिलीमीटर से 20 मीटर तक हो सकता है। इनकी शारीरिक संरचना द्विपार्श्विक सममिति दर्शाती है। दो पार्श्व द्विपार्श्विक सममिति क्या होता है अभी मैंने पीछे समझाया था। इनमें पूर्ण विकसित एवं जटिल पाचन तंत्र पाया जाता है। इनमें एक जोड़ी वृक्क किडनी पाई जाती है जिससे अमोनिया यूरिक अम्ल का उत्सर्जन होता है। इनमें स्पष्ट लैंगिक विभाजन होता है तथा ये आंतरिक एवं बाह्य दोनों प्रकार का निषेचन करते हैं। एग्जाम्पल है सीप, घोंघा, स्क्विड, कौड़ी, ऑक्टोपस, कटलफिश इत्यादि। ये कटलफिश फटलफिश सब देख सकते हैं, आपके सामने सब है। ये मोलस्का संघ के जीव। इकाइनोडर्मेटा, ये सभी समुद्री जीव होते हैं, ये भी समुद्री जीव होते हैं। इसमें शरीर में कैल्शियम युक्त अंतःकंकाल मिलता है। इकाइनोडर्मेटा में कंकाल मिलता है, यानी कि हड्डियां मिलती है, कैल्शियम युक्त छोटी छोटी अंतःकंकाल मिलता है। ये लार्वा के रूप में द्विपार्श्विक सममिति, जबकि वयस्क के रूप में अरीय सममिति। वयस्क के रूप में अरीय सममिति का मतलब कि कहीं से काटेंगे तो उसका एक भाग बन जाएगा। जैसे ये है, इसका यहाँ से काटेंगे एक भाग, यहाँ से काटेंगे एक भाग, यहाँ से एक भाग, यहाँ से, और सब भाग एक दूसरे के समान है। जैसे स्टार जैसा ये दिख रहा है, इसे स्टार फिश भी कहते हैं। इनमें वास्तविक देह गुहा के विशिष्ट जल संवहन तंत्र में नलिकाओं के द्वारा जल संचरण के माध्यम से चलने, भोजन ग्रहण करने तथा श्वसन में सहायता मिलती है। इनका शरीर विखंडित तथा सिरविहीन होता है। सिर तो आपको कहीं दिख नहीं रहा है, तो सिरविहीन होता है और विखंडित होता है। इनकी आकृति तारे के समान होती है। इनकी आकृति तारे के समान लंबी अथवा गोलाकार होती है। ये तारे के समान आप देख सकते हैं, अधिकांशतः तारे के समान ही होते हैं।
इनमें मस्तिष्क अनुपस्थित होता है, मस्तिष्क नहीं होता इनमें, परंतु तंत्रिका तंत्र उपस्थित होता है। यही इनकी विशेषता है इकाइनोडर्मेटा की, कि मस्तिष्क तो नहीं होता है लेकिन तंत्रिका तंत्र होता है। हालांकि जबकि तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क का ही तंत्र होता है, फिर भी मस्तिष्क नहीं होता है और तंत्रिका तंत्र होता है। ये नलिका पाद तथा गलफड़ों की सहायता से श्वसन करते हैं, नलिका पाद या गलफड़ों की सहायता से। इनमें नर एवं मादा जीवों की स्पष्टता होती है। ये बाह्य निषेचन करते हैं। आंतरिक निषेचन बाह्य निषेचन क्या होता है अभी मैंने समझाया था पीछे। यदि इनका कोई अंग क्षतिग्रस्त हो जाए तो वह समय के साथ पुनः उत्पन्न हो जाता है। जैसे छिपकली होती है ना, छिपकली का अगर पूंछ कट जाए तो पूंछ पुनः उत्पन्न हो जाता है धीरे धीरे। तो उसी प्रकार से इनका यानी कि इकाइनोडर्मेटा का कोई अंग अगर कट जाए तो पुनः उत्पन्न हो जाता है। इनके उदाहरण क्या है? तारामीन, समुद्री लिली, समुद्री अर्चिन, समुद्री ककम्बर, ब्रिटल स्टार, क्रिनायड। ककम्बर का मतलब खीरा नहीं है, ककम्बर का मतलब एक जीव है जो इकाइनोडर्मेटा संघ का है। नेक्स्ट और लास्ट है हेमिकॉर्डेटा। इस संघ को सबसे पहले कशेरुकी संघ में रखा गया था, परंतु अब इसे नॉन कार्डेटा में रखा गया है, अलग संघ के रूप में रखा गया है। ये समुद्री जीव है जो कृमि के समान होते हैं। कृमि अभी देखे थे पीछे, उसी के समान ये होता है। इनका आकार शारीरिक संगठन अंग तंत्र स्तर का होता है, जिसमें देह गुहा उपस्थित होती है। आप ये देख सकते हैं, इसमें खोखला देह गुहा उपस्थित है, आपको दिख रहा है। इनके शरीर में द्विपार्श्वीय सममिति तथा शारीरिक संरचना त्रिस्तरीय होती है। हमने अभी बताया तीन स्तर द्वि स्तर का क्या मतलब होता है। इनका शरीर बेलनाकार होता है, जो सुंड कालर वक्ष में विभाजित होता है। आप देख सकते हैं सभी लगभग बेलनाकार ही हैं, करेक्ट नहीं लेकिन लगभग बेलनाकार है। इसमें बंद परिसंचरण तंत्र होता है। हेमिकॉर्डेटा में बंद परिसंचरण तंत्र होता है, बाकी सब में या तो परिसंचरण तंत्र होता नहीं है, या तो होता है तो खुला होता है। केवल अकेला हेमिकॉर्डेटा ही है जिसमें बंद परिसंचरण तंत्र होता है, बाकी नवों में नहीं होता है बंद परिसंचरण तंत्र। इसमें श्वसन क्लोम द्वारा होता है और उत्सर्जन सुंड ग्रंथि द्वारा। ये एक लिंगी होते हैं, इसमें बाह्य निषेचन होता है। एग्जाम्पल इसके क्या है हेमिकॉर्डेटा के? बेलोग्लोनास, सेकेग्लोनास इत्यादि। तो ये चैप्टर खत्म होता है जंतु वर्गीकरण का। हमने जंतु वर्गीकरण में मोनेरा को पढ़ा, उसको बांट कर बढ़िया से पढ़ा। मोनेरा को, प्रोटिस्टा को हमने पढ़ा, उसके बाद जंतु को पढ़ा। अब बाकी बचा क्या है? कवक और पादप। तो जब पादप वर्गीकरण जिस प्रकार से animal kingdom पढ़े, उसी प्रकार से पादप जब जूलॉजी पढ़ेंगे तो पादप वर्गीकरण पर एक चैप्टर आएगा, तो उसी में कवक को भी पढ़ेंगे, कवक को और पादप को उसी में उस समय पढ़ेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर और कर दीजिए वीडियो को। धन्यवाद।